एक मिनट, हाँ। ओके, सभी लोगों से फिर एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं, प्लीज बीच में से बैग हटाओ ना, दोस्त के लिए मत जगह रोको यार, प्लीज बीच में से बैग हटाओ। Understand this thing please. Marathi में बोलते हैं ना, आपल्याला सहकार्य करावे, मतलब मेरा मराठी थोड़ा सा अच्छा है, बस बोलते नहीं जमता है proper. I love you too भाई, तूज भगवान है, वो नहीं दिखेगा फिर। इनके लिए एक अलग एसी लगाओ इधर, पंगा नहीं, इनके लिए एक अलग एसी। चलो जल्दी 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 मालिक जल्दी। हाँ भाई इधर ही लगा दे यार, सामने लगा दे भाई, जिधर लगाना है उधर लगा। हाँ जी मालिक। साले नका असं करू भाऊ। गाइस बैठ गए मालिक सब लोग? यार एक मिनट ऊपर हो गया यार, आओ ना जल्दी। अच्छा कुछ बच्चे ऑनलाइन कह रहे हैं सर कंपनीज एक्ट में हाई कोर्ट नहीं होता। जरूर डीके ने बोला है आपको, बट आई नेवर सेड कि वहां होता है या नहीं होता। I never talk about other subject, I just talk about myself. मैंने तुमको कल I T A T पढ़ाते वक्त ये बोला कि कंपनीज एक्ट में ये नहीं होता। क्या है, गरीब आदमी के साथ ऐसे ही करते सब लोग। हाँ ना, क्या गरीब आदमी के साथ बस भाई ये उड़ेगा नहीं ना, मतलब ऐसे। अवनीश देख बाबा जरा, यस तो भाई साहब मैं नहीं बोला भाई, मेरे को कंपनीज एक्ट मालूम भी नहीं भाई, गरीब आदमी मैं बेचारा। चलो यस यस, थोड़ा दीदी को जान दो। शुड आई स्टार्ट मालिक, शुड आई स्टार्ट? सब हो गया, बुक वुक निकल गई, इधर उधर जो देखना था सब हो गया, बराबर है। अच्छा मेरे को एक बात बताओ, अच्छा, गुड मॉर्निंग। अच्छा, मैं देख रहा हूं कि कुछ लोग जो जिधर बैठे हैं वो तीन दिन से उधर ही बैठे, तो ऐसा कुछ रहता है क्या कि मतलब उधर बैठे तो ऐसा एंगल वगैरह सेट रहते क्या? मतलब उधर नहीं बैठे तो वास्तु बदल जाएगा, ऐसा कुछ रहता है क्या? है ना? देखो, मैं तुम्हारे को बोलना चाहता हूं, क्योंकि तुम फेस टू फेस क्लास में हो, पहले दस पंद्रह दिन ना रोज अपनी जगह चेंज करो। उसके दो रीजन है, मेरी बात समझना। पहला, जब आप अलग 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 जगह बैठोगे तो आपके मल्टीपल ग्रुप्स बनेंगे, और इस कोर्स के अंदर में ना, इस प्रोफेशनल कोर्स के अंदर में नेटवर्किंग बहुत जरूरी है। आपके अलग अलग दोस्त जब बनेंगे अलग अलग एरिया से, आज मुझे कहते हुए बहुत प्राउड होता है कि पूरे भारत भर से बच्चा पूना के अंदर में है। आप दिल्ली बोलो, मध्य प्रदेश बोलो, छत्तीसगढ़ बोलो, राजस्थान बोलो, यू नो आंध्र प्रदेश बोलो, तेलंगाना बोलो, कर्नाटक बोलो, आपको अलग-अलग जगह के लोग मिलेंगे, अलग-अलग जगह के रेफरेंस मिलेंगे, और ये कब कहां कौन कैसे काम आएगा आपको बिल्कुल नहीं पता। So it's time to make networking. इसको क्या बोलते हैं मालिक? नेटवर्किंग। ठीक है, लिमिटेड मत रहो, अंडरस्टैंड, डोंट बी इंट्रोवर्ट। अब समय आ चुका है कि तुम एक्सट्रोवर्ट हो, और एक्सट्रोवर्ट हो करके क्या करो, अलग-अलग लोगों से मिलो। सो इट्स टाइम। अच्छा, can I have the hands? कितने लोग नए हैं, मतलब जो दो दिन से नहीं आए, कितने लोग नए हैं? ओके ओके, ठीक है। तो जितने भी लोग नए हैं, पॉइंट नंबर वन, डरना मत इधर स्टेज पे क्या हो रहा है। और दूसरा, और दूसरा बेटा, पहले दो दिन जरूर देख लेना, क्योंकि बहुत इंटरलिंकिंग है। पिछले दो दिन से हम बेसिक ही कर रहे हैं, डोंट वरी, हमने आपको अभी तक टैक्स पढ़ाना चालू ही नहीं किया। पिछले दो दिन से बेसिक चल रहा है और शायद आज भी वही चलने वाला है। आ रहा है, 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 मेरे को याद आ रहा है, तो क्यों ना पहले रिवाइज कर लिया जाए। बोलो हाँ, हाँ जी। सो INCOME TAX ACT के अंदर में कितने सेक्शन है? 298। कितने चैप्टर्स है? कितने शेड्यूल है? 14 schedule. Is the act applicable to whole of India? Father of income tax is called. पहला एक्ट पास हुआ था इन द ईयर, फिर इंडिपेंडेंस के बाद आया एक्ट 1961। यस और नो? एक्ट में सिर्फ एक्ट होता है क्या? एक्ट के पीछे क्या होता है? शेड्यूल एंड अनेक्सचर्स। यस। अच्छा बताइए, component of income tax, component of income tax law बताओ जल्दी से, what are the component of income tax law? क्या एक्ट में सिर्फ एक्ट पढ़ना है? नहीं। क्या सिर्फ रूल्स पढ़ने हैं? क्या सिर्फ नोटिफिकेशन पढ़ने हैं? सर्कुलर पढ़ने हैं? सिर्फ केस लॉ? नहीं। क्या ये सब कंबाइंड पढ़ने हैं? यस और no? So components of income tax law, components of income tax law, हमें ये सब कंबाइंड पढ़ना है। Yes, notification is communication of any change, circular is clarification of doubt. Is circular uh, internal communication or external communication? Internal communication. All notifications and circular dash months before exam are applicable. 6 months before exam are applicable. Yes बेटा, बहुत बढ़िया। इसके बाद, इसके बाद हम गए थे वहां, कहां? अरे वहां, हाँ हाँ, आ रहा है, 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 याद आ रहा है मेरे को। हम गए थे टैक्स में, तो डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स सेम है।
डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स सेम है, अलग अलग है। Direct tax is personal tax और impersonal tax, whereas indirect tax is a direct tax is paid by person directly, indirect tax is collected from another person and paid to government. Direct tax is dash in nature, progressive in nature. Indirect tax is regressive in nature. Progressive in nature का मतलब जैसे इनकम बढ़ेगा वैसे टैक्स बढ़ेगा, रिग्रेसिव मतलब कॉमन टू ऑल। क्या तुम्हें याद है? Direct tax is handled by dash, indirect tax is handled by dash, CBIC. क्या ये परमानेंट बॉडी है? सरकार आएगी जाएगी, this body will remain same. आहो, अरे आहो। फिर हमने बात करी थी उसकी, किसकी? उसकी। आ, टैक्सेस और duties, duties is on goods, taxes is on goods as well as other item. Yes और no? Is tax a more wider word than duty? But we don't have any other classification. हमें कोई फर्क पड़ता है? दोनों भी सरकार के लिए रेवेन्यू है। और रेवेन्यू से याद आया, no taxes can be और collected except by authority of law. याद आ रहा है क्या आपको? सो, हाँ, ये अथॉरिटी मतलब कोई पहले लॉ होना चाहिए तो ही आप टैक्स बना सकते हो। तो ये लॉ किसके द्वारा पास होना चाहिए? पार्लियामेंट। पार्लियामेंट सेशन में नहीं है तो प्रेसिडेंट। याद आ रहा है क्या मालिक? यस। जो भी टैक्स कलेक्ट हो रहा है इसको कलेक्ट करने का पावर यूनियन के पास है, मैंने ऐसा सुना था। यूनियन की entry number 82 to the union list, याद आ रहा है क्या आपको? Entry number 82 to the union list के अंदर में हमें पावर दिया है to collect taxes on all income, to collect the taxes on all income, all income. Agriculture नहीं है इसमें, तो एग्रीकल्चर पर टैक्स नहीं ले सकते। हाँ ले सकते हैं, पर यूनियन नहीं ले सकता, तो कौन ले सकता है? पर फिर भी टैक्स तो यूनियन पे ही कलेक्ट होगा ना, and will be divided between states. याद आ रहा है? टैक्स में सिर्फ टैक्स नहीं होता ब्रो, सरचार्ज और सेस भी होता है। हाँ, surcharge is an additional levy, सही? यस यस। क्या सरचार्ज टैक्स पे लगाया, इनकम पे लगाया जाता है if income exceed a particular limit? ये जो सरचार्ज है ये, ये भी डिवाइड कर लो, चलो सेंटर स्टेट भाईचारा, तेरा मेरा आधा आधा बोल। It is kept only by union, tax is divided पर surcharge is only kept by union. हाँ, वो एक और चीज है जो सिर्फ स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज होगी। Cess specific purpose, is it collected as a percentage of tax? बहुत बढ़िया, तो वो सिर्फ स्पेसिफिक पर्पस। अच्छा, भारत सरकार के अभी कौन से दो पर्पस चालू है? हेल्थ एंड एजुकेशन, ये दो पर्पस है। यस और नो मालिक? तो ये था टैक्स वर्ड की पूरा एक एक एंड तक के। फिर हम घुसे तीसरे वर्ड में 1961, तो हमने समझा 1961 का लॉ, भाई जी मैं 2023 में पढ़ रहा हूं, 24 में पढ़ रहा हूं, क्या लॉजिक है? अमेंडमेंट्स आते हैं, एक्ट तो वही है, हर साल बस अपने कपड़े बदल देता है ये। हाँ जी भाई साहब, सो ये जो अमेंडमेंट आते हैं कहां से आते हैं? हाँ बजट से आते हैं। हाँ ब, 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 बजट, हाँ बजट फाइनेंस एक्ट से आता है, याद आया। हाँ बजट फाइनेंस एक्ट से आता है ना। अरे याद करो, फाइनेंस एक्ट से आता है ना। कौन से एक्ट से आता है? एफआरबीएम एक्ट से आता है। हाँ मेरे बर्थडे के दिन आता है, 28 फेब, फर्स्ट फेब के दिन आता है। हाँ तो बजट तो एक ही प्रकार का होता होगा, cash budget, credit budget, final budget और इंटरिम बजट। अच्छा इंटरिम बजट और फाइनल बजट दोनों हर साल आते, ठीक। तो मेरे कोई बात मानते क्यों नहीं? इलेक्शन ईयर में कितने बजट आते हैं? पहले क्या आता है? जाने वाली इंटरिम बजट, जो नई सरकार आई है वो फाइनल बजट बनाएगी मालिक, एवरीवन यस। अच्छा जी, और बाकी के फिर नेक्स्ट ईयर से हर साल क्या आते रहेंगे? Final budget. बजट में अमेंडमेंट आते हैं, जनरली आईडीटी के अमेंडमेंट ही आते हैं सिर्फ, है ना, कि डीटी के भी अमेंडमेंट आते हैं? दोनों का अमेंडमेंट आते हैं दोस्त। अरे दोस्त दोनों के अमेंडमेंट आते हैं, तो आईडीटी के अमेंडमेंट तो उसी रात से लागू हो जाते हैं, डीटी के amendment first day of next year, क्योंकि पूरा INCOME TAX कौन सी लैंग्वेज में लिखा है? असेसमेंट ईयर की लैंग्वेज में लिखा है, आने वाले, क्योंकि करंट ईयर में तो तुम क्या कमाओगे? इनकम। इस इनकम पे टैक्स कब पे करोगे? अगले साल। क्या याद है कि नहीं तुमको? अरे इसीलिए तो एक्ट 61 रूल 62। हाँ तो आपको कौन सा बजट एप्लीकेबल अगर आप मई 24 दे रहे हैं तो? जो 24 में आएगा वो 23, पक्की बात, दिल पे, दिल से। नवंबर 24 दे रहे हो तो, नवंबर 24 दे रहे हो तो भी 23 का बजट पढ़ रहे हो मतलब। फिर हम सेक्शन 1 में गए थे, that is applicable to whole of India. अरे इंडिया, हाँ तुमको पता है कल मेरे को अभिषेक सर मिले, बोले इंडिया मतलब जो मैप पे दिखता उतना ही। मैंने कहा अभिषेक सर ऐसा नहीं होता है, बताओ सर को। 200 नॉटिकल माइल, वो बोल रहे चल 200 नॉटिकल माइल्स है भी, तो अभिषेक सर ने बोला ये जो 200 नॉटिकल माइल्स है ये सिर्फ पानी के ऊपर है।
ठीक है ना, बराबर। अच्छा, ये जो 200 नॉटिकल माइल्स के बाहर है वो किसके थ्रू डील होता है? D T double A finals, everybody yes. फिर इसके बाद हम लोग गए थे सेक्शन नंबर 4 पे। तो एक मिनट प्लीज मेरे लिए बुक पलटाओ ना, सेक्शन नंबर 4 इंपॉर्टेंट सेक्शन में अब तक मैंने सिर्फ एक पढ़ाया, बताइए कौन सा? ठीक है, चलो एक बार मंत्र की तरह हम सब बोलेंगे, income tax is payable for any assessment year at the rate specified by Indian Finance Act in respect of total income of any person in previous year. क्या तुम्हें याद है? तो इसका पहला वर्ड ढूँढने निकले। आपको तो पता है मैं एवरेज बच्चा हूं, मेरे को तो हर एक वर्ड को तोड़ना पड़ेगा पहले। यस, तो मैं तोड़ते तोड़ते पहले वर्ड पे घुसा। पहला वर्ड था इनकम, और हमने बहुत सारे डिस्कशन चालू कर दिए। यस, पर इसमें से मुख्य तौर पे पहला डिस्कशन जो सबके दिल पे धड़क रहा था वो था लीगल और इलीगल। तब जाके हमने कल एक T A Qureshi supreme court judgment पढ़ा कि भाई <coughs> income tax has nothing to do with legal और इलीगल, हमारे को कोई फर्क नहीं पड़ता, वो पुलिस अपना देखते बैठे लीगल है या इलीगल, INCOME TAX तो इनकम लेगा। यस, अच्छा जी, income is defined under income tax act. अब तक हमने ये डेफिनेशन देखी नहीं, पर हमें पता चल गया कि डिफाइन तो है। अच्छा जी, इनकम मींस रिसीट, पर हर रिसीट इनकम नहीं होती, ये कल तक हमने पढ़ा है। यस सर, हम कहाँ हैं? याद होगा तो चौथे वर्ड पे, हम चार वर्ड पढ़ रहे पिछले दो दिन से, INCOME TAX Act 1961। तो भाई मैं पिछले दो लेक्चर से सिर्फ तीन ही वर्ड पढ़ा पाया और आज चौथा वर्ड पढ़ा रहा हूं, इनकम। ठीक है मालिक, चलो फिर से शुरुआत करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। तो इनकम डिफाइंड है, पर अब तक की डेफिनेशन हमने देखी नहीं। इनकम लीगल भी हो सकती है, इलीगल भी हो सकती है। इनकम मींस रिसीट, पर हर रिसीट इनकम नहीं होती। वाह, देखो क्या बात कही है। इनकम मींस रिसीट, पर हर रिसीट इनकम नहीं होती, क्या बात कही है। फिर से पढ़ रहा हूं मैं, इनकम मींस रिसीट, पर हर रिसीट इनकम नहीं होती। देखिए अब कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है कि कोई भी चीज जो मेरे को मिली है या मेरे बैंक अकाउंट में क्रेडिट हुई है, इज दैट एन इनकम और नॉट, ये किस बेसिस पे क्लासिफाई किया जाता है? यस, क्योंकि आप सोच करके देखिए सोर्सेज ऑफ इनकम कितने हैं? पांच। कौन कौन से? Salary, house property, business, capital gain, other sources. एक आम बच्चा यही कहता था, आपने मेरा क्वेश्चन नहीं पूछ सोचा और अटेम्प्ट लगा दिया। मैंने पूछा सोर्सेज ऑफ इनकम कितने हैं, आपने मुझे हेड्स ऑफ इनकम बताए। ये फर्क है अकाउंटेंट और चार्टर्ड अकाउंटेंट में। सवाल को पहले ध्यान से सुनने की आदत लगाओ, पहले सवाल सुनो। आपने कभी देखा होगा सीए बहुत शांत रहता है। तो एक दिन की बात है, जब मेरी शादी नहीं हुई थी तो मैं एक प्यारी महिला से मिला।
नहीं मतलब समझिए, ऐसा कुछ हुआ नहीं जैसा आप सोच रहे हैं, ठीक है। तो प्यारी महिला ने मुझे तंज देते हुए एक दिन कहा कि तुम सीएस को बहुत एटीट्यूड होता है, तुम लोग बात क्यों नहीं करते हो? मैंने कहा हम शांत रहे यही ठीक है, बोलना चालू कर दे तो कई लोगों के घर उजड़ जाएंगे, बराबर है कि नहीं? तो अब मुझे एक बात बताइए, हमने कहा कि भैया इनकम मींस रिसीट, पर हर रिसीट इनकम नहीं होती। सोर्सेज ऑफ इनकम कितने हैं? अनलिमिटेड। पैसा कैसे कमाया जा सकता है? कैसे भी। पैसा कैसे कमाया जा सकता है? कैसे भी। भाई यस और नो, कोई भीख मांग के भी कैसा पैसा कमा सकता है, कोई जॉब करके भी पैसा कमा सकता है, यस और नो, कोई बिजनेस करके भी पैसा कमा सकता है, कोई प्रोफेशन से भी पैसा कमा सकता है, कोई इन्वेस्टमेंट से भी पैसा कमा सकता है। पैसे तो कैसे भी कमाया जा सकता है ना। Sources of income are unlimited, these are classified in 5 heads. But अब क्वेश्चन अराइज होता है कि मेरे बैंक अकाउंट में जो पैसा है या मेरे को जो कैश मिल रहा है इसमें से इनकम किसको माने? इट इज अ रिसीट, पर is receipt an income? Let me give you example इसको और क्लैरिफाई करने के लिए। तो बात उन दिनों की है जब ये मेरे भाई नाम क्या था, श्रेयांश। श्रेयांश आया, श्रेयांश बोले विजय यार तेरे को पैसों की जरूरत है, ये ले 5 लाख रुपए लग, जब तेरे को जमेगा 1-2 साल में तब दे देना। नाउ अंडरस्टैंड, श्रेयांश ने मुझे क्या किया, 5 लाख रुपए दिए, पकड़, हाँ दे दे, ये 5 लाख रुपए इसने मेरे को दे दिए। इसने कहा 2 साल के अंदर में विजय तू मेरे को दे देना। अब ये 5 लाख रुपए मैंने ले लिए, ठीक है, 2 साल में मेरे को इसको लौटाने हैं। रिसीट, हाँ या हाँ bro, is it a receipt, is it a receipt? ये मेरी इनकम मान लो। क्यों? रिसीट है ना, यही तो मैं कह रहा था, इनकम मीन्स अ रिसीट, पर हर रिसीट लोन एंड लाइबिलिटी को आप इनकम थोड़ी मानोगे, even though it is received, even though it is received, yes और नो। मैंने डिबेंचर इशू किया, मैंने क्या इशू किया? डिबेंचर इशू किया, कंपनी ने डिबेंचर इशू किया, पैसे आए, बराबर। चलो एक काम करो, इसे इनकम मान लो। क्यों? आपको अगर याद हो तो बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में डिबेंचर लिखा जाता है। ये इनकम है क्या? पर ये रिसीट है क्या? Every income is a receipt, पर every receipt is not an income. Are you getting the point? तो हमें ये क्लासिफाई करना बहुत जरूरी है that what receipts are income and what receipts are not an income. Are you getting the point? So receipt हमारे पास दो तरीके की होती है, अंडरस्टैंड। रिसीट हमारे पास कितने तरीके की है? दो। एक है कैपिटल रिसीट और दूसरी है रेवेन्यू रिसीप्ट। भाई साहब, मतलब भाई साहब, रिसीप्ट कितने प्रकार की है भाई जी? दो प्रकार की रिसीट है, एक है कैपिटल रिसीट, दूसरी है रेवेन्यू रिसीट।
ठीक है, तो मैं आज आपको एक बहुत बड़ा मूल मंत्र, गुरु मंत्र दे रहा हूं कि भैया कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि कोई रिसीट इनकम है या नहीं है। तो हम सबसे पहले इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, capital receipt and revenue receipt. ठीक है, इस पार्ट को अगर आपने समझ लिया, आपको कभी इनकम की डेफिनेशन को लर्न करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Are you getting my point? अरे everybody, are you getting my point? इस पार्ट को बिल्कुल मतलब आंधी आए, तूफान या अंबर फट जाए, किधर भी ध्यान नहीं देने का, सिर्फ इधर ध्यान देने का। ये समझ गया, मैं चैलेंज देता हूं, इनकम की डेफिनेशन तुम बाय डिफॉल्ट में बोल दोगे, तुम बोलोगे इनकम का डेफिनेशन। पर अगर तुमने मेरे को आज 20 मिनट दे दिए तो जीवन भर जब तक तुम अपनी प्रैक्टिस करोगे, जॉब करोगे, पैसा दिखा के तुम क्लियर बोल दोगे ये इनकम है, ये इनकम नहीं है, मतलब सोचना भी नहीं पड़ेगा। ठीक है, क्या मैं आपका 10 से 15 मिनट का साथ चाहता हूं, मिल जाएगा एवरीबॉडी? ये कितने हैं? फोकस। दो तरीके की रिसीट, इनकम मींस रिसीट पर हर receipt, can I can't hear you, income means receipt पर हर रिसीट, ठीक है। तो हम ढूंढने निकले, रिसीट दो प्रकार की होती है, कैपिटल रिसीट, रेवेन्यू रिसीट। ऐसी कितने प्रकार की रहती? दो, रेवेन्यू रिसीट, कैपिटल रिसीट। ठीक है, अब कैपिटल रिसीट मतलब क्या होता है? कैपिटल रिसीट्स वो रिसीट्स होती है जिसको टैक्स नहीं किया जाता। INCOME TAX में कैपिटल रिसीट्स वो रिसीट्स होती है जिसको टैक्स नहीं किया जाता। INCOME TAX में कैपिटल रिसीट वो रिसीट होती है जिसको टैक्स नहीं किया जाता। अरे INCOME TAX में कैपिटल रिसीट वो रिसीट होती है जिसे टैक्स नहीं किया जाता। सो कैपिटल रिसीट्स, लिखना कुछ मत, शांति रखना, are not chargeable to tax unless specified. लिखना कुछ मत, पेन वेन सब नीचे। These are those receipt which are not chargeable to tax unless specified. Capital receipts वो receipts होती है जो टैक्सेबल नहीं होती जब तक कि हम ना कह दें। सर क्या आप हमें एग्जाम्पल दे सकते हैं? एग्जाम्पल ले लो साहब। पहला, कैपिटल इन बिजनेस। हम सभी लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, business is different and person is different, has और नो। इसे कहा जाता है सेपरेट लीगल एंटिटी। क्या कहा जाता है बोलो बच्चे? Separate legal entity. यस, तो सपोज कर लीजिए, सपोज कर लीजिए विजय ने पैसा पार्टनरशिप फर्म के अंदर में डाला। यस, विजय ने पैसा डाला एकत्वम लिमिटेड पार्टनरशिप फर्म के अंदर में, सॉरी कंपनी, विजय ने पैसा डाल दिया कंपनी के अंदर में या पार्टनरशिप फर्म के अंदर में। अब वहां पे जर्नल एंट्री क्या पास हुई होगी जरा सोच के देखो। विजय's कैपिटल अकाउंट डेबिट या कैपिटल अकाउंट डेबिट फर्म होगा या कंपनी होगा, एज द केस में भी। Yes, to cash and bank या cash and bank account debit to share capital, कौन सी सही जर्नल एंट्री है?
पहली या दूसरी? दूसरी, cash and bank account debit to capital. अब अंडरस्टैंड कीजिएगा, बिजनेस में पैसा आ गया, आपके हिसाब से ये जो कैपिटल आया है ये पीएनएल के क्रेडिट में जाएगा या बैलेंस शीट के एसेट साइड लाइबिलिटी साइड में जाएगा? बैलेंस शीट लाइबिलिटी साइड के अंदर में जाएगा। तो अब मुझे बताइए, जो कैपिटल इंट्रोड्यूस होता है बिजनेस में, इस बिजनेस के लिए ये रिसीट है? Is it a receipt for the purpose of business? But can it be treated as income? Are you getting the point? So can I say a capital in the business, or which can also be said as a liability. Liability में और क्या आ सकता है? Loans, advance. Are you getting the point? So any kind of liability, any kind of capital will not be treated as income, even though it is a receipt. Are you getting the point? क्यों? क्योंकि ये वापस करना है, and something which is to be repaid, आप उसको क्या नहीं कर सकते, इनकम नहीं मान सकते। It is just a receipt in my bank account. Are you getting? तो मान लीजिए एओ के पास गया, एओ ने मेरा बैंक अकाउंट देखा, उस बैंक अकाउंट में अंदर 5 लाख रुपए दिख रहे हैं। ये 5 लाख रुपए मैंने मेरे दोस्त से लोन लिया हुआ है, and if I can prove it कि हाँ ये मेरे लिए क्या है, लोन है, I need to repay it back, तो क्या वो मेरे ये 5 लाख रुपए मुझे टैक्स कर सकता है? The answer is no, because वो इसे क्या ट्रीट करेगा, capital receipt. Are you getting the point? Yes. So liability is a bigger word than capital. Capital is included in liability, तो उस पर दिमाग मत लगाना कैपिटल बोला और लाइबिलिटी बोला, डिफरेंस क्या है। Capital is a part of liability, liability is a bigger word. Yes. So किसी भी प्रकार का लोन, लाइबिलिटी, कैपिटल, ये सब क्या माना जाता है, capital receipt. So if it is a liability for you, even though it is receipt, it will not be treated as income. Are you getting the point? Second, personnel effect. भाई जी पर्सनल नहीं, personnel effect. Personal effect, personal effect मतलब वो गुड्स जो आप अपने पर्सनल यूज के लिए यूज करते हैं। पर्सनल इफेक्ट मतलब वो गुड्स जो आप अपने पर्सनल यूज के लिए यूज करते हैं। तो आप देखिए आपके घर में क्या देखा आपने बचपन से, क्या-क्या चीजें बिकती है। आपने देखा आपके घर पे बचपन से क्या-क्या चीजें बिकती है। पॉइंट नंबर 1, रद्दी बिकती है। कभी आपने देखा? Yes. Forget about amount, forget about amount, रद्दी बेच के कितना पैसा आता है। यस। मटेरियलिटी कंसेप्ट अकाउंट्स में वर्क करता है, INCOME TAX में नहीं। क्या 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 क्या, वापस बोलो, वापस बोलो। मटेरियलिटी कंसेप्ट अकाउंट्स में वर्क करता है, INCOME TAX में नहीं। INCOME TAX में 1 रुपया भी रिलेवेंट है, 1 रुपया भी क्या है, रिलेवेंट, क्योंकि इस 1 रुपए से आपका टैक्स रेट भी चेंज हो सकता है।
क्योंकि up to 5 lakh there is no tax. The moment ये 5 लाख 1 रुपीज हो गया, there will be tax. So income tax में मटेरियलिटी वर्क करता है, अकाउंट्स में नहीं करता। Are you getting the point? Yes. तो चलो वापस से पर्सनल इफेक्ट। आपके घर पे बचपन से देखा आप लोगों ने रद्दी बिकी, रद्दी बेचा, पैसे आए, फॉरगेट अबाउट द अमाउंट, कितने आए, क्या ये इनकम है? आपको लगता है आपके डैड ने इसके ऊपर कभी टैक्स पे किया होगा? Well the answer is no. Reason, क्योंकि ये पर्सनल यूज के लिए यूज की जा रही है। ये किसके लिए यूज की जा रही है? पर्सनल यूज के लिए यूज की जा रही है, इसलिए उस पर टैक्स नहीं आता। दूसरा, आपके घर में पुराना फ्रिज, पुराना टीवी, पुराना वॉशिंग मशीन, यस, पुराना स्कूटर बिका, पैसे आए, क्या इस पे कभी टैक्स भरा होगा आपके डैड ने? नहीं, क्योंकि ये पर्सनल इफेक्ट है। तो ऐसे गुड्स जो पर्सनल यूज के लिए यूज किए जाते हैं, ऐसे गुड्स जो पर्सनल यूज के लिए यूज किए जाते हैं, उसको हम पर्सनल इफेक्ट कहते हैं। और पर्सनल इफेक्ट सेल करने पे जो पैसा आता है इसे INCOME TAX क्या मानता है? Capital receipt. अब पूछो ऐसा क्यों मानता है वो, पूछो ना क्यों, अंडरस्टैंड। तो एक दिन मैं डीजल कंपनी में गया, डीजल लड़कियों घड़ी की एक कंपनी भी होती है, ठीक है। तो <clears throat> सुनिए, तो मैं डीजल में गया, मैंने गया, मैंने ये वॉच उठाई, मैंने ये वॉच उठा करके क्या कर ली, पहन ली, पैसे दे दिए। Understand, am I using it for my personal purpose? Hello, am I using it for my personal purpose? मैंने जब इसको लिया होगा ना, INCOME TAX का एक सेक्शन है, सेक्शन 37, कहता है अगर गुड्स आपने पर्सनल यूज के लिए लिए हैं तो हम इसको बिजनेस का एक्सपेंडिचर नहीं मान सकते। अब कोई चीज जब आपने पहले उसे एक्सपेंसेस ही नहीं माना है, जब इसको बेच के पैसा आएगा आप इसे इनकम ट्रीट कर पाओगे क्या? हेलो हेलो ट्रिंग ट्रिंग हेलो। जब मैंने इसे खरीदा, सेक्शन 37 बोलता है बेटा ये जो खर्चा तूने किया ये तेरे पर्सनल यूज के लिए था, और पर्सनल यूज के लिए किया क्या खर्चा, हम बिजनेस का खर्चा नहीं मानते। और जब हम बिजनेस में पहले एक्सपेंसेस ही क्लेम नहीं कर रहे तो जब इसकी रिसीट होगी क्या इसे इनकम ट्रीट करना सही होगा क्या ब्रो? अगर करना है तो दो तरफा करना होगा, प्यार एक तरफा ना हो पाएगा। या तो पहले एक्सपेंसेस मान लो और रिकवर करते वक्त आप इसे इनकम मानो, कोई तकलीफ नहीं है, पर आपने पहले इसे एक्सपेंसेस ही नहीं माना, बेचते वक्त भले ही इससे रेसिडुअल कुछ भी आया हो, आप इसे इनकम थोड़ी मान पाओगे। अब दो फर्क समझाओ, रेफ्रिजरेटर लिया, ऑफिस में लगाया, रेफ्रिजरेटर को एक्सपेंसेस क्लेम किया, जब ऑफिस वाला रेफ्रिजरेटर सेल होगा, will that be income? Yes. अब ये जो घर वाला रेफ्रिजरेटर है इसको एक्सपेंसेस क्लेम ही नहीं किया गया, will that be treated as income? Are you getting the point? तो जो पर्सनल यूज के लिए किया जा रहा है, जो पर्सनल यूज के लिए यूज किया जा रहा है, उसे आप क्या नहीं मान सकते बोलो बेटा? इनकम। हालांकि ब्रैकेट में यहां पे हम लिखेंगे refer exception to Personal effect in capital gains. कुछ चीजें ऐसी हैं जो इसके एक्सेप्शन में हैं, मतलब even though you use it for personal purpose, पर लॉ इस पे टैक्स लगाएगा। पूछो एग्जाम्पल, पूछो ना example, gold, example is gold. ये कैपिटल गेन में पढ़ेंगे हम, आगे आएगा। अंडरस्टैंड। अगर सपोज कर लीजिए मैंने गोल्ड का ब्रेसलेट लिया, इसको मैं जब भी सेल करूंगा मैं तो INCOME TAX में यही बोलूंगा sir it's a personal effect using it for the purpose of personal use. INCOME TAX ने क्लियर कट लिख के रखा है कि गोल्ड को हम पर्सनल इफेक्ट नहीं मानेंगे, इवन दो आप इसे पर्सनल यूज के लिए यूज कर रहे हैं। तो इस केस में even though I am using it for personal purpose, पर जब मैं गोल्ड बेचूंगा will that be liable to tax? Yes. तो there are certain exceptions, but हम जनरल एक्सेप्शंस पहले कर लेते हैं। तो अब मैं आपसे पांच दस सवाल पूछता हूं, बस इस कंसेप्ट पे मुझे बताइएगा। मैंने घर पे सोफा लिया था, घर के यूज के लिए सोफा लिया था, ये सोफा बेचा, पैसे आए, is it an income? Is it a receipt? Is it an income? Yes. इसे कौन सी रिसीट मानी जाएगी? Capital receipt. यस। घर का एसी बेचा, मैंने टीवी बेचा, घर का टीवी जो मैंने क्लास में लगाया था वो बेचा, सॉर्टेड है ब्रो? यस। तो अगर आपने सिंपल लॉजिक याद रख, यूज नहीं, तो ये देख अगर पहले किसी भी चीज को एक्सपेंसेस क्लेम किया है तो आप बाद में इसको क्या मान पाओगे? इनकम। वो कहां यूज हो रहा है इररिलेवेंट, क्योंकि आपके मन में ये सवाल भी आ सकता है सर मैंने INCOME TAX डिपार्टमेंट को बोला कि टीवी में ऑफिस में लगा रहा और मैंने घर में लगा दिया, उनको क्या समझने वाला है? बिल्कुल अग्री, ऐसा ही होता है, होता ऐसा ही है, पर लॉ पहले आपको समझना पड़ेगा। तोड़ना कैसे वो तो तुम समझ ही जाओगे। नहीं तोड़ना नहीं, ठीक, गलत हो, प्लानिंग है ना, प्लानिंग। क्या हम टैक्स चोरी करें? छी, planning, sophisticated word. Yes sir, coffee, latte, cappuccino, क्या है? Cappuccino. So it's not coffee, cappuccino. ठीक है, चलो वन टू थ्री स्टार्ट। हाँ, सो इनकम मींस अ रिसीट, पर हर रिसीट तो अगर वो चीज आपके लिए लायबिलिटी है, क्या वो आपके लिए इनकम मानी जाएगी? नहीं। जो आप पर्सनल यूज के लिए यूज कर रहे हैं, जिसके लिए पहले एक्सपेंसेस का डिडक्शन मिला ही नहीं, बाद में इसकी रिकवरी होगी, क्या ये इनकम मानी जाएगी? नहीं। तो पर्सनल यूज के लिए जो आप यूज कर रहे हैं इसे इनकम नहीं माना जा सकता। हालांकि इसके कुछ एक्सेप्शन है जो हम कैपिटल गेन में देखेंगे, अभी सिर्फ आपको यही समझना है। तो आप मुझे बताइए, हाँ, जो पुराने कपड़े थे हमने वो बेचे, कुछ अमाउंट आई, INCOME TAX में मटेरियलिटी काम की, सपोज पैसा आया, is it an income? No, क्योंकि आपने पर्सनल क्लोथ का एक्सपेंडिचर बुक नहीं किया होगा। यही अगर पर्सनल क्लोथ का एक्सपेंडिचर बुक किया था, लेट्स से बिजनेस, हमने स्टॉक मंगाया था, ये स्टॉक बिका ही नहीं, हमने सेल लगा करके बेच दिया, अब ये इनकम है क्या? क्योंकि आपने पहले उसे क्या बुक किया होगा? Expenses. Are you getting it? ये लॉजिक है। अच्छा जी sir, so capital receipts are not chargeable to tax. Capital receipts में क्या आता है? लाइबिलिटी आती है किसी भी प्रकार की। लाइबिलिटी में क्या क्या आता है? कैपिटल आता है, लोन्स एंड एडवांस आता है, डिबेंचर आता है, बॉन्ड आता है, issued capital in the form of equity और प्रेफरेंस आता है। ये सब लाइबिलिटी है। Even though it is receipt in bank account but it will not be treated as income. Are you getting the point? जो चीज कैपिटल रिसीट नहीं है वो रेवेन्यू रिसीट है। क्या डेफिनेशन है वापस बोलो? जो चीज कैपिटल रिसीट नहीं है वो कौन सी रिसीट है? Revenue receipt. A receipt which is, which is not a capital receipt. तो जो रिसीट कैपिटल रिसीट नहीं है वो सब रेवेन्यू रिसीट आ गई। अब वो सारी रिसीट कौन सी बन गई? रेवेन्यू रिसीट बन गई, बराबर है। तो जो कैपिटल नहीं है, फिर से एक बार मेरे भाई साथ में जोर से, जो कैपिटल रिसीट नहीं है वो कौन सी रिसीट है? Revenue receipt. Revenue receipt always chargeable to tax. Revenue receipt always chargeable to tax unless deduction or exemption is provided. Unless deduction or exemption is provided. Sir, ये डिडक्शन और एग्जम्पशन क्या होता है सर? बताएंगे, ये भी एक वर्ड है नया जिंदगी में, आपको तो पता है मैं एवरेज बच्चों ढूंढेंगे इस वर्ड को भी। तो रेवेन्यू रिसीट, हर वो रिसीट जो कैपिटल रिसीट नहीं है वो रेवेन्यू रिसीट है। Revenue receipt are always chargeable to tax. पूछना नहीं, बताना नहीं, देखना नहीं, समझना नहीं। Revenue receipt is always chargeable to tax unless उसमें कोई डिडक्शन या एग्जम्पशन दे दे। अब मैं आपसे सवाल पूछते जाता हूं, जवाब देते जाओ। इनकम आई, अब मेरे को इनकम मत बोलो, टाइप ऑफ रिसीट बोलो। पाउडर बेचा, income I. Do you have anything to do with legal और इलीगल? यही बेस था टीए कुरैशी जजमेंट का। उन्होंने जजमेंट जो दिया जजेस ने, वो इस बात को समझते हुए दिया, is it a liability? No. Is it a personal effect? No. Hence जज ने रेवेन्यू रिसीट मान के जजमेंट दिया। अब बोलो जजमेंट वाज करेक्ट और इनकरेक्ट? समझ में आया? जज ने लॉजिक लगाया और लॉजिक यहां था। समझ आ रही है बात? मजा आया कि नहीं आया मालिक? तो कोर्ट ने जो जजमेंट दिया वो इरैशनल नहीं दिया, बहुत रैशनल जजमेंट दिया। अब दूसरी बात बताइए। हाँ जी साहब, अगर ये पर्सनल इफेक्ट है, पर्सनल इफेक्ट के कुछ एक्सेप्शन है, वो हाल फिलहाल में नहीं जानना हमें। बताइए, मैंने मेरे घर का सोफा बेचा, इनकम आई, मैंने मेरे घर की गद्दी बेचा, घर रेंट पे दिया, capital receipt, revenue receipt, revenue receipt. मैंने एफडी में पैसा इन्वेस्ट किया, इंटरेस्ट आया, मुझे लोन मिला, मुझे लोन मिला, मैंने लोन दिया, इंटरेस्ट आया। पक्की बात। मेरी बुआ घर पे आई, 500 रुपए दी, is it a gift? Is it a gift? Now that's a question mark. ये पर्सनल यूज के लिए यूज होना है या नहीं? इस बात को क्लियर करते हुए लॉ ने डेफिनेशन बनाते हुए क्लियर कट लिख दिया, गिफ्ट इज एन इनकम। तो जहां क्वेश्चन मार्क था उन्होंने वो स्पेसिफिकली दे दिया, and that is the reason income की डेफिनेशन को लाना पड़ा। That is the reason income की डेफिनेशन को लाना पड़ा। और भाई और बहनों, भाई और बहनों, ये देखिए इनकम की जब डेफिनेशन पढ़ोगे आप नोट्स के पेज नंबर 6 पे, तो 11वें नंबर पे क्या लिखा है जरा देख बेटा, गिफ्ट। क्योंकि ये क्वेश्चन में आ जाता, भैया ये तो गिफ्ट है। लोग क्या करते, भैया ये तो गिफ्ट है, अंडरस्टैंड। लड़की से टैक्स मांगने जाते, लड़की क्या कहती, ना ये तो उनने दिया हुआ है, मैं नहीं दूंगी, मुझे जान से प्यारा है। अभी कैपिटल है कि रेवेन्यू है, इसको क्वेश्चन मार्क क्रिएट कर देते, आप समझना। यस, लड़के के पास माना, यू नो, लड़के के पास जाते, दिल टूटा आशिक, चला वो तुझे जो दिया था ला टैक्स भर उस पे, जान मांग रहा है दे दूंगा, ये उसकी चीजें नहीं दूंगा। इस पे क्वेश्चन आ जाता, अब क्लियर कट लिख दिया, मैट्रिक खत्म कर दिया। यस, दूसरी बात, दूसरी बात बताइए साहब, बिजनेस कर रहा हूं, पैसा आया, capital receipt, revenue receipt, capital receipt, revenue receipt. Income की डेफिनेशन में देखो ये भी क्लियर लिखा, profit and gains from business profession, dividends और कैपिटल गेन्स। बताइए, शेयर ट्रेडिंग करा, शेयर बेचा, पैसे आए, income tax has nothing to do with legal और इलीगल। ये कौन सी रिसीट मानी जाएगी? Revenue receipt. Revenue receipt are always chargeable to tax, yes और नो? यस। अच्छा जी सर बताइए, मैंने लॉटरी खेला, ड्रीम इलेवन खेला, जंगली रमी पे आओ ना महाराज, पैसे जीते, is it an income? Capital receipt, revenue receipt, revenue receipt, पक्की बात, is it chargeable to tax? तो बताइए, मैंने कुत्तों की रेस में पैसा लगाया, घोड़ों की रेस में पैसा लगाया, गधों की रेस में पैसा लगाया, income I, is it an income? Income, revenue receipt, capital receipt. छठवां पॉइंट पढ़िए इनकम की डेफिनेशन का, winning from any lotteries, crossword puzzles, other casual income. ये अदर कैजुअल इनकम मतलब क्या होता है? अदर कैजुअल इनकम का मतलब होता है any kind of game show, any kind of, so किसी भी तरीके का गेम शो खेला। अभी रिसेंटली एलविश भाई ने पूरा सिस्टम हिला करके, राइट, बिग बॉस ओटीटी के अंदर में 25 लाख रुपए जीते। Is it a revenue receipt और कैपिटल रिसीट?
Capital receipt, revenue receipt, पक्की बात, ठीक है, ओके। यस, आरसीबी ने छोड़ो, विराट कोहली ने, यस, विराट कोहली ने सेंचुरी मारी एंड विराट कोहली ने क्या किया भाई साहब, मैन ऑफ द मैच में 1 लाख रुपए जीता। कैपिटल रिसीट और रेवेन्यू रिसीट, पक्की बात, पक्की बात। आप ये क्वेश्चन करेंगे नहीं कि सर वो तो उसके पर्सनल एफर्ट के कारण आया है, वह तो, तो बिजनेस भी पर्सनल एफर्ट है, फिर तो उस पर भी टैक्स नहीं लेना चाहिए। Make sense? Revenue receipt, is it chargeable to tax? Generally chargeable to tax unless and until exemption और डिडक्शन इज प्रोवाइडेड। तो एग्जम्पशन और डिडक्शन के तहत वो जो मैन ऑफ द मैच या उसके स्किल के कारण मिलता है उसको वहां पे एग्जम्पशन मिल जाता है। पर is it a revenue receipt? Yes. समझ में आ रही है बात? अच्छा, सो आप मुझे बताइए, ड्रीम इलेवन में 11 लाख रुपए जीते, ड्रीम इलेवन में 11 लाख रुपए जीते, पक्की बात? कौन सी सरकार आएगी इस बात के ऊपर शर्त लगाई आपने अपने दोस्त से और पैसे जीते, is it a revenue receipt, capital receipt? समझ में आ रही बात? यस। फिर हमने बात करी थी सरकार ने सब्सिडी दी, याद आ रहा है क्या कल का एग्जांपल? सरकार ने सब्सिडी दी, कैपिटल रिसीट और revenue receipt, revenue receipt unless and until ये बिजनेस करने के लिए दी। सो आप देखेंगे पॉइंट नंबर 4 पे export incentives like duty drawback. Duty drawback क्या होता है? कुछ गुड्स ऐसे होते हैं जिसको आप सबसे पहले क्या करते हो, अ, सेंड करते हो आउट ऑफ इंडिया, आपको पहले कस्टम ड्यूटी भरनी पड़ती है और फिर आपको सरकार ये ड्यूटी वापस दे देती है, उसको कहा जाता है duty drawback. Cash compensatory support, इसको बोला जाता है सब्सिडी। इसको क्या बोला जाता है? सब्सिडी। सेल ऑफ लाइसेंस और गवर्नमेंट असिस्टेंस, यस और नो, राइट? तो ये सब क्या माने जा रहे हैं बोलो बेटा, आपके इनकम माने जा रहे हैं। तो आई एम श्योर कि आपको ये पॉइंट समझा होगा। चलो वापस से 15 मिनट खत्म हो गए, मेरा कंटेंट खत्म हो गया। Start. Is income means receipt, but every receipt is, तो जब भी कोई रिसीट आएगी मेरा बच्चा उसे दो पार्ट में क्लासिफाई करेगा। हमें इससे फर्क पड़ता नहीं कि इनकम किस नाम से आ रही है। हेलो, हमें इससे फर्क नहीं पड़ रहा इनकम किस नाम से आ रही है, हमें सिर्फ एक चीज से फर्क पड़ रहा है, is it a capital receipt और revenue receipt? Capital receipts are और not chargeable to tax, but revenue receipt are always chargeable to tax unless deduction और exemption is provided. Yes और no? Is loan liability, capital loans and advances received, uh, income? Is it an income? No, it is not an. Is personal effect an income? No. तो जो आप पर्सनल यूज के लिए यूज कर रहे हैं उससे आने वाली इनकम, इसको पर्सनल यूज बताया जा रहा है। बट अगर किसी चीज को एक्सपेंसेस ही क्लेम नहीं किया गया, बाद में इसकी रिकवरी होती है, तो उसको क्या नहीं माना जाता? इनकम नहीं माना जाता। Are you getting the point? Yes. इसके कुछ एक्सेप्शन है, कैपिटल गेन में पढ़ेंगे। Revenue receipts are always chargeable to tax unless deduction और एग्जम्पशन इज प्रोवाइडेड। क्लियर है मालिक? Write down.
Gold, jewellery, bullion, precious stone सब लिखा है। मतलब अगर पुखराज भी रहता वहां पे तो आंसर यही होता। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बोलते हैं। जो एक दिन में जैसे इंट्राडे ट्रेडिंग करके जो इनकम आता है उसको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन बोलते हैं। येट टू कम।
Sir but income tax तो इंडिविजुअल भी करता है, तो उसके केस में पर्सनल इफेक्ट कैसे कम आएगा?
आएगा ना, मैं इंडिविजुअल, मेरे केस में पर्सनल इफेक्ट आ सकता है ना। मेरे घर पे जो चीज़ें मैं यूज़ कर रहा हूँ जिसका मेरे को इनकम टैक्स में डिडक्शन ही नहीं मिला, जब मैं उसको सेल करूंगा इनकम आएगा। For example my dining table, मैं अगर उसको बेचता हूँ इनकम आता है। अब डाइनिंग टेबल लेते वक्त मेरे को इनकम टैक्स में डिडक्शन मिला था क्या? नहीं। तो पैसा लेने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आएगा तब मैं बोलूंगा ना, मेरे को जब खर्चा क्लेम करना था तुमने नहीं दिया, पैसा आया तो टैक्स मांगने आ गए, नहीं देना। भाई L H S is equal to R H S ना, एल एच एस ही रिकॉर्ड नहीं हो रहा, आर एच एस कहां से होगा? डन मालिक। हाँ जी
मैन ऑफ द मैच का आपने बोला ना, वो एग्जैक्ट टू टैक्स है, जो स्किल दिखाता है, तो बिजनेसमैन भी स्किल दिखाता है।
सर, येट टू कम, मैं इसी के लिए बोला येट टू कम, उसको आगे है, बहुत कुछ है, एक दिन में नहीं समझेगा। आपको अभी बहुत कुछ समझना बाकी है धरती के अंदर में। और मैं आपको बताऊं क्या, डीटी इतना शानदार सब्जेक्ट है ना, और देखो यहाँ पे दो, दो एक साथ जुड़ रही हुई चीजें हैं। पहली है इनकम जो तुम्हें मोटिवेट करेगी, और दूसरी है टैक्स जो तुम्हें डीमोटिवेट करेगा। And the intermingle part is the subject is income tax. तो तुमको इतने क्वेश्चन आएंगे, बट बिलीव मी सब एक दिन में नहीं डिस्कशन हो सकता। देर आर सर्टेन थिंग जो तुमको सही समय पे रहने पे ही डिस्कस होगा। और मैं तुमको बताऊं, जब तुम मेरे साथ सेवनटीन्थ चैप्टर पे होंगे ना, तब भी तुम वापस मेरे साथ बेसिक में आओगे कि देखो हमने यहाँ ये डिस्कस किया था, उसका एक्सटेंडेड पार्ट ये है। तो जस्ट होल्ड, जहां जो क्वेश्चन इस टाइम पे डिस्कस करने वाला रहेगा मैं खुद कर दूंगा, और जो नहीं रहेगा मैं आपको बोल दूंगा it's a premature question, हम इसको जरूर डिस्कस करेंगे। तो ये सवाल लेके मैं मेरे जेब में डाल दूंगा और सही समय पे ये वापस आ जाएगा। आपको याद हो ना हो, मेरे को याद आ जाएगा। यस, हाँ जी। सो इनकम मीन्स अ रिसीट, पर हर रिसीट इनकम नहीं होती। हम्म, अब कुछ और भी इनकम है जिस बारे में आपको जानना जरूरी है। पहला है पिन मनी। पहला है पिन मनी। आप जानते हैं पिन मनी क्या होता है? आप जानते हैं पिन मनी क्या होता है? नहीं जानते? अरे भाई साहब, चलो ध्यान से सुनिए। नाम ही है इसका पिन मनी। जो वाइफ हस्बैंड को खर्चने के लिए पैसे देती है या हस्बैंड वाइफ को खर्चने के लिए पैसे देता है, उसको कहा जाता है पिन मनी। मतलब जो वाइफ हस्बैंड को पिन मार मार के निकाल लेती है उसके जेब से। यस, अभी जैसे मैं मेरे घर की बात करूं, मुझे सौ रुपए डेली मिलता है। नहीं, अरे तुमको सही में मजाक लग रहा होगा, मेरे को सौ रुपए मिलता। पिछले छह महीने से मैं मेरी बीवी से मांग रहा हूं, मेरे को पांच हजार रुपए महीना चाहिए मेरे खर्चे के लिए, जिसका कोई हिसाब मैं तेरे को नहीं दूंगा। सर आज तक नहीं मिल रहा है ये पैसा, और मेरी वाइफ मेरे को सौ रुपए रोज का ही हिसाब देती है। पूछो क्यों? बोलती विजय देख, तेरा नाश्ता पानी ये वो सब घर से जाता, बाकी के एक्सपेंसेस तू ऑफिस से क्लेम करता, तो तेरे को पैसे की जरूरत है क्यों? अब उस पगली को कौन समझाए, लड़कों के बहुत खर्चे रहते हैं, लड़कों के बहुत खर्चे रहते हैं। हमारे आधे दोस्त तो ये सोच के घर से बाहर निकलते कि विजय पैसे ला रहा होगा।
तो मैं सभी लड़कों को एक हिदायत देना चाहूंगा कि आपका एक अकाउंट ऐसा जरूर होना चाहिए, जो एक बैंक अकाउंट आपका ऐसा जरूर होना चाहिए जो घर पे पता ना हो, मतलब जिसका कुछ भी घर पे पता ना हो। समझ में आ रही क्या बात? जिसका मतलब ना बैंक अकाउंट घर पे होना, ना उसका डिटेल घर पे होना, कुछ भी नहीं, वो बिल्कुल अलग होना चाहिए। यस और नो? तो जो हस्बैंड वाइफ को देता है या वाइफ हस्बैंड को देती है for the purpose of household expenses, उसको INCOME TAX के शब्दों में कहा जाता है पिन मनी। ठीक है, अब इसके दो एस्पेक्ट समझते हैं, तो ध्यान से सुनना। ये थे आपके Vijju sir, wait a minute, उल्टा एग्जाम्पल। तो ये थी अपनी पल्लू, ठीक है, पल्लवी मेरी वाइफ का नाम है, वो भी चार्टर्ड अकाउंटेंट है, और ये लव मैरिज था किया मैंने, तुमको क्यों खुशी हो रही? नहीं नहीं सर, वो कैसा है, ऐसा मोटिवेशन मिलता ना क्लास में बैठ के क्या यू नो, हम मैं भी सी ए, वो भी सी ए, चार्टर्ड फैमिली, ठीक है, सबको मौका मिलेगा, सुनो, ठीक है। तो पल्लू ने आपके विज्जू सर को क्या दिया, लेट से, लेट से 5000 रुपीज पर मंथ, भगवान उसे सद्बुद्धि दे कि वो दे दे, ठीक है, 5000 रुपीज पर मंथ ऐसा पैसे दिए, ठीक है। अब एक सवाल है, पल्लू के लिए तो ये एक्सपेंसेस हो गया, इसमें किसी को डाउट है? नहीं। विजय के लिए ये इनकम मानी जाएगी क्या आपके हिसाब से? क्या ये विजय की इनकम मानी जानी चाहिए क्या? तो लेट से पल्लू कमा रही है और वो मुझे घर खर्ची दे रही है, सपोज मैं घर में काम करता हूँ, खाना वाना बना लेता हूँ, झाड़ू पोछा मार लेता हूँ, ठीक है, तो अब ये मेरे को मिल रहा है, वो भी एक बहुत बड़ा टास्क है क्योंकि, तो आप मुझे बताइए ये विजय की इनकम मानी जानी चाहिए, हाँ या ना? हाँ या ना मानी जानी चाहिए? कमाया पल्लू ने है, वो सिर्फ मुझे घर खर्ची दे रही है, क्या ये विजय की इनकम मानी जानी चाहिए? And there is a relationship of spouse. Spouse का मतलब होता है हस्बैंड या वाइफ, तो इसे स्पाउस कहा जाता है, पाउस नहीं स्पाउस, ठीक है, नहीं तो तुम बोलोगे बरसती रहती है तो चलो पाउस ही बोल दो। हाँ, तो बताओ हस्बैंड या वाइफ जो अपने अदर स्पाउस को पैसे दे रहा है, इज इट एन इनकम? हाँ या हाँ? And the answer is it is not treated as income. Are you getting the point? Law ने स्पेसिफिकली लिख रखा है, लॉ ने स्पेसिफिकली लिख रखा है कि भैया जो पिन मनी मिल रहा है किसको बेटा, स्पाउस को, ये क्या नहीं माना जाएगा, इनकम नहीं माना जाएगा, क्योंकि ये पर्सनल सेविंग। अगर आप देखेंगे आपकी मम्मी भी बचपन से आपको क्या करते आई है, पप्पा जो उनको पैसे देते आए हैं या अदर वे राउंड जो उनको पैसे मिलते हैं वो उससे सेव करते हैं, और जब भी पैसे की जरूरत पड़ती पता नहीं कहां से ये निकाल के दे देते हैं।
तो ये जो पैसा है इसको हम पिन मनी कहते हैं। ये उनका हिंदी या मराठी में एक वर्ड है स्त्री धन, ये उनका स्त्री धन कहलाता है और INCOME TAX ने इसे टैक्स नहीं किया है, क्योंकि लॉजिकली जो हस्बैंड या वाइफ ने कमाया होगा उसने इस पर टैक्स जरूर दिया होगा, तो ये डबल नहीं किया जाएगा। Are you getting the point? अब जरा ध्यान से सुनिए, आपके विज्जू सर ने क्या किया, इसे आईसीआईसीआई बैंक में इन्वेस्ट किया। इसे कौन से बैंक में इन्वेस्ट किया बोलो? आईसीआईसीआई बैंक के अंदर में इन्वेस्ट किया। और भाई और बहनों इस इन्वेस्टमेंट से इन्हें इंटरेस्ट आया। अब देखिए पिन मनी आपने कहा इनकम नहीं है। अब ये जो विजय सर ने अपने पर्सनल सेविंग से इन्वेस्टमेंट करी, ये इन्वेस्टमेंट से जो इंटरेस्ट आ रहा है ये इनकम मानी जानी चाहिए क्या? हाँ या ना? तो मैं कंसेप्ट समझ गया रेवेन्यू रिसीट कैपिटल रिसीट का। Be proud of yourself. Clear है मालिक? तो चलो जल्दी से बताओ, वाइफ ने हस्बैंड को या हस्बैंड ने वाइफ को क्या दिया? इनकम दिया, पिन मनी दिया घर खर्ची के लिए। तो पिन मनी क्या होता है? Amount given, amount given for household expenses, household oblique personal expenses, इसको कहा जाता है पिन मनी। तो जो पिन मनी है ये इनकम नहीं माना जाएगा, लेकिन ये पिन मनी अगर आप कहीं इन्वेस्ट करते हैं उससे इनकम जनरेट करते हैं, डिविडेंड, इंटरेस्ट एटसेट्रा, तो ये इनकम माना जाएगा। अब ये इनकम किसके लिए माना जाएगा? पल्लवी के लिए या विजय के लिए? This will be income to Vijay, ये विजय की इनकम मानी जाएगी अपने एग्जाम्पल में। आहो लिखते जाओ, हाँ ड्रॉ करो ना, वाह वाह, देखो मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी है, तुम अपने हिसाब से देख सकते हो। तो ये हो गया पिन मनी। हम्म,
हस्बैंड वाइफ के केस में स्पेसिफिक है या जो पेरेंट्स बच्चों को देते हैं वो भी उसमें ही आता है?
वो गिफ्ट में आ गया ना, पेरेंट्स जो बच्चे को दे रहे हो तो गिफ्ट हो गया ना, गिफ्ट तो इनकम हम मान ही रहे ना,
मतलब गिफ्ट इनकम हम मान रहे हैं तो घर वालों ने पैसे दिए तो वो हमारी इनकम है।
आएगा उसमें भी इनकम है, टैक्सेबल नहीं है। सर इनकम है टैक्सेबल नहीं है, आएगा, टेंशन मत लो। Is it an income? Yes. Is it a taxable income? No, क्योंकि revenue receipt are always chargeable to tax unless deduction और एग्जम्पशन इज प्रोवाइडेड। तो ये इनकम माना जाता है पर एग्जम्प्ट इनकम है। यस, हाँ जी, एक मिनट वापस से बोलेंगे थोड़ा सा जोर से। पॉकेट मनी, हाँ जो ये पॉकेट मनी है इसे भी कहीं ना कहीं आप पिन मनी मानते हैं, यस, बिकॉज ये पर्सनल यूज के लिए दिया जाता है, दैट इज नॉट एन इनकम, पर वो इन्वेस्ट करके अगर पैसा आ रहा है दैट इज एन इनकम। हाँ, इन्वेस्टमेंट से जो आ रहा है वो तो टैक्सेबल है ना ब्रो। चलो पिन मनी ओके है। अब आते हैं डिस्प्यूटेड इनकम। डिस्प्यूटेड इनकम यार अप्रिशिएट करना पड़ेगा आपको, हम सिर्फ इनकम के ही वर्ड पे घूम रहे हैं, पर हम हर एस्पेक्ट को डिस्कस कर रहे हैं। डिस्प्यूटेड इनकम, कैसी इनकम बेटा? डिस्प्यूटेड इनकम। तो बात उन दिनों की है, बात, बात उन दिनों की है। मान लीजिए, मान लीजिए, ठीक है, मान लीजिए कि एक थे अपने डीके, ठीक है, इनका अपना एक कंपनी था वाव लिमिटेड, फॉर्चून 500 कंपनी, काफी फैला हुआ बिजनेस है, ठीक है, फॉर्चून 500 टोटल फ्रॉड कंपनी, हाँ लफड़ा लिमिटेड व्हाटएवर, ठीक है। अब सपोज ये कंपनी बहुत बड़ी कंपनी थी, ठीक है, इस कंपनी की एक हाउस प्रॉपर्टी थी, इस कंपनी की क्या थी बेटा? हाउस प्रॉपर्टी थी, और इस हाउस प्रॉपर्टी से आता था rent rupees five lakh per month, इससे रेंट आता था 5 लाख पर मंथ। अब दर्शन सर के दो सन थे, एक था निलय और एक था सुदर्शन। दर्शन सर के दो बच्चे, एक है निलय, दूसरा है सुदर्शन, ठीक है। ये प्रॉपर्टी उनको काय में मिली? दे गेट इन इनहेरिटेंस। बात समझना। तो अपने दर्शन सर थे, उनका कंपनी था, पैसा कमाया, इससे प्रॉपर्टी बना ली, प्रॉपर्टी से 5 लाख रुपए रेंट आ रहा, ठीक है। ये प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस में उनके दो बच्चों के पास गई, उन्होंने क्लियर डिवीजन नहीं करके रखा था, तो ये दो लोगों के पास गई, एक का नाम था दर्शन, दूसरे का नाम था, सॉरी, एक का नाम था सुदर्शन, दूसरे का नाम था निलय, ठीक है। अब ये क्लियर नहीं है कि ये प्रॉपर्टी है किसकी, बराबर, but you are getting a rent. किसके हाथ में टैक्स करें? If the property under the question is in dispute, don't you think income out of that property is also under dispute? Yes. तो चलो, हाँ, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट निलय के पास गए, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट निलय के पास गए, निलय लाओ टैक्स दो, लाओ लाओ लाओ, तुम, तुम तो असली वारिस हो, ये मैं भी जानता हूं, पर कोर्ट इसे मान थोड़ी नहीं रहा है, हमारे भाइयों के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है, तो, तो टैक्स तो तुम दे दो, मतलब तुमको तो मिल ही जाएगा। जाएगा गया अलग अलग बात है, जिस दिन मिलेगा उस दिन देखेंगे। लगा तो हमको सबको था फाउंडेशन में पूरा ग्रुप एक साथ पास होगा, हुआ नहीं ना, तो जिस दिन होगा उस दिन देखेंगे। आज मैं टैक्स नहीं दे रहा, क्यों? वो भी तो क्लेम कर रहा ना, मांगो ना उससे, मांगो, जाओ सुदर्शन के पास जाओ, उससे भी मांगो, मैं अकेला क्यों दूं? डिपार्टमेंट सुदर्शन के पास गया, भाई सुदर्शन तू ही है असली ओनर, तू टैक्स दे। किसने बोला? मैं देने को तैयार हूं, आप कोर्ट में जाके बोलो मेरे नाम पे किया था, मेरे बिहाफ पे गवाह बनो कि तुम्हारे सामने ये बात हुई थी। If the thing is under a dispute, don't you think so income will also be under dispute? इस केस में कि इनकम किसके हाथ में टैक्स करेंगे, क्योंकि इनकम तो आ रही है, इनकम तो आ रही है, अब किसके हाथ में टैक्स करें? इसको कहा जाता है डिस्प्यूटेड इनकम। ईमानदारी से बताओ, तुमने सोचा था ये क्वेश्चन? तुमने सोचा था ये क्वेश्चन? मैंने, मेरे को पता है ये इशू आएगा। इसको कहा जाता है डिस्प्यूटेड इनकम। अब ऐसे केस में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट AO has a power to treat any one of them और both of them as deemed owner. और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पावर यूज करके सिर्फ निलय को, सिर्फ सुदर्शन को या दोनों को क्या कर सकती है, नोटिस दे सकती है और बोल सकती है कि आप इनकम टैक्स भरो। जब भी ये केस सेटल होगा, जब भी ये केस सेटल होगा, one person will get refund, the other person will get liability, जिसके भी हाथ में सेटल होगा। और मान लो आगे चल के प्रोपोर्शनेट हो जाता है, दोनों को हाफ हाफ मिल जाता है, यस, दोनों को को ओनर मान लिया जाता है, तब तो दोनों ने अकॉर्डिंगली टैक्स भरा ही है। प्रोपोर्शनेट टैक्स जो इनसे कलेक्ट किया जा रहा है वो क्या हो सकता है, इनको रिफंड। तो डिस्प्यूटेड के केस में एओ के पास पावर है, वो किसी एक को या दोनों को मान सकता है। अब लॉजिकली आप बताइए, एओ एक को मानेगा या दोनों को मानेगा? वो दोनों को मान के दोनों से टैक्स कलेक्ट कर लेगा, और जब भी ये केस सेटल होगा तब वो दूसरे को अमाउंट को क्या प्रोवाइड कर देगा, रिफंड। समझ में आ रही है बात? दूसरे को क्या प्रोवाइड कर देगा, refund. So in case of disputed income, AO has a power to treat both of them as deemed owner and collect the tax from both of them. समझ में आ रही बात? ये एक पावर है जो उसको मिला है। So in this case, in this case AO can treat Nilay and Sudarshan both as deemed owner and collect the tax from both, and after settlement, and after settlement one will get refund without interest. अब 20 साल भी लगे होंगे तो जब ये वापस आएगा इसको दूसरे वालों को कोई ओनर ही नहीं मानता तो देता क्यों? समझ में आ रही बात? ये एक पावर है जो क्या किया जाता है, एक्सरसाइज किया जाता है। तो बताइए ये दोनों भी क्या माने जाएंगे? Deemed owner. ये ओनर कौन है ये कोर्ट डिसाइड करेगा। इनकम टैक्स दोनों को ही ओनर मान के टैक्स दे दे रहा। जिस दिन केस सेटल होगा, 10 साल, 15 साल, 50 साल, 25 साल, जब भी केस सेटल होगा एक को रिफंड मिल जाएगा या प्रोपोर्शनेट रिफंड मिल जाएगा या नहीं मिलेगा, एज द केस में भी। डन। हाँ जी, किसी ने प्रोपोर्शनेट का मतलब मान लीजिए कोर्ट ने दोनों को 50-50% का ओनर डिक्लेयर कर दिया, पर आपने जो लाइबिलिटी बेयर की होगी वो तो पूरे 100% शेयर पे दी होगी ना, तो फिर उतना 50% का प्रपोर्शन आपको वापस आ जाएगा।
आपने बोला कि
हाँ जी,
निलय और सुदर्शन सरनेम क्या है?
नहीं देखिए, अंडरस्टैंड, ये क्या होना चाहिए, ये कोर्ट का मैटर है कि ये दोनों बच्चे तो दोनों के बीच में हाफ हाफ होना चाहिए, ये हमारा लॉ नहीं है। हम यहाँ पे फैमिली लॉ नहीं पढ़ रहे, हम यहाँ पे ये नहीं, क्योंकि कई केस में ऐसा भी हो सकता है, मान ले दर्शन सर का अफेयर है और ये जो बच्चा है सुदर्शन ये नाजायज है, पर बच्चा तो है ना, पर बच्चा तो है ना यार, ऐसा भी तो हो सकता ना। अभी तुम किसी के कैरेक्टर पे कैसे क्वेश्चन उठाओगे? चल मैंने तो उठा लिया, मेरा दोस्त है, है ना, मैं ये नहीं बोल रहा हूं, मैं तुम्हें कोई हिंट नहीं कर रहा हूं, पर मैं तुम्हें बता रहा हूं कि अगर ऐसा हुआ तो ये INCOME TAX का मैटर थोड़ी ना कि असली बच्चा, आई मीन, अ, असली हक किसका है, ऐसा नो। तो ये मैटर कोर्ट का है, हमारे को सिर्फ इनकम में घुसना है, रिश्तों में नहीं। हमको सिर्फ कहां घुसना है? इनकम में, रिश्तों में नहीं घुसना। लॉजिक समझ में आ रहा है सभी को? हाँ या ना? चलिए एक और कंसेप्ट पढ़ते हैं, कंट्रीब्यूशन। जी बच्चे,
सर केस सेटल होने के पहले अगर बिल्डिंग गिर गई, फ्लैट,
हाँ भाई साहब, सर अगर केस सेटल होने से पहले बिल्डिंग गिर गई, धरती पे ज्वाला गिर गया, ज्वालामुखी हो गया, एस्ट्रॉइड आ गया, क्या होगा? जहां तक की इनकम आई है उस पे तो एओ टैक्स कलेक्ट करेगा ही। अब बिल्डिंग गिर गई तो इनकम आएगी क्या? तो वहां तक की इनकम पे तो एओ टैक्स कलेक्ट कर ही लेगा ना। उसके बाद वहां बिल्डिंग में कुछ भी हो, कुछ हो या ना हो, अपना लेन देन नहीं है उसमें, वो जहां तक की इनकम है वहां तक तो ले लेगा। जी एक और सवाल। हाँ
एक मतलब दोनों में से कोई एक भरता गया और किसी एक ने नहीं भरा तो वो ये चीज यूज कर सकता है क्या?
वही तो कहा मैंने, वो ये यूज करेगा एज अ कोर्ट में एविडेंस, दोनों भरते रादर, और कोर्ट को बोलते देखो हम अपने आप को ओनर मान रहे हैं इसलिए तो हम भर रहे हैं। तो नोबडी इश्यूज दिस। उल्टा लोग म्युनिसिपल टैक्स भी दोनों भरते, बोलते हम ओनर है, हम म्युनिसिपल टैक्स भी देंगे। अच्छा कई बार तो ऐसा भी होता है दोनों भाई बोलते काम करते अपन आधा आधा करते, म्युनिसिपल टैक्स जो भी रहेगा जैसा भी होगा कर लेंगे। कई बार आउट ऑफ कोर्ट भी सेटलमेंट हो जाता, मैटर कोर्ट में जाता, बाद में दोनों को लगता भाई अपन दोनों ही झगड़ रहे, अपन दोनों भाइयों के ही खर्चे हो रहे, एक काम करना भाई हाफ हाफ कर और डिवाइड कर, गेम ओवर कर। या दूसरा भाई बोलता मेरे को प्रॉपर्टी लेने दे, इसका जो भी फेयर मार्केट वैल्यू है मैं तेरे को दे देता, तू अपना शेयर मेरे नाम पे कर दे। तो ऐसी बहुत सी चीजें हैं, कोर्ट में जब अंदर जाते तो बहुत सारी चीजें होने वाली है। हमारा लेन देन INCOME TAX से है। यस चलिए कंट्रीब्यूशन। हाँ जी
सर रिफंड डिपार्टमेंट से मिलता है या दोनों एक दूसरे के?
नहीं नहीं डिपार्टमेंट से, आपने टैक्स डिपार्टमेंट को दिया ना। Contribution versus voluntary contribution, contribution versus voluntary contribution.
सर इंटरेस्ट क्यों नहीं मिलेगा? अरे इन्वेस्टमेंट थोड़ी ना है। एक तो डाउट ऑफ लॉ के केस में आपसे टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं, आप इन्वेस्टमेंट थोड़ी ना कर रहे हो, एफडी थोड़ी ना रख रहे हो, 6% ब्याज गया, अरे तो इन्वेस्टमेंट थोड़ी ना कर रहे हो उस पर। हाँ जी, कंट्रीब्यूशन वर्सेस वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन। Is contribution an income? Is contribution an income? यहां हम बात कर रहे हैं कॉमन कंट्रीब्यूशन की। Common contribution is not an income. Common contribution is not an income. Let me give you a very good example. Let me give you a very good example. आप सभी के सभी कोई ना कोई सोसाइटी में रहते होंगे, यस। अब मान लो आप सभी लोगों का एक एक फ्लैट है, एक एक फ्लैट है प्रेस्टीज पॉइंट कोऑपरेटिव सोसाइटी। वैसे भी 2 दिन से तो यही घर बना पड़ा है, 2 दिन से आपको ये क्वेश्चन नहीं आ रहा हम जा ही क्यों रहे? आ नहीं रहा 2 दिन से तुम्हारे मन में, साला जा ही काय को रहे? अच्छा 2 दिन से तो कुछ लोगों की हालत में बताऊं क्या हो रही होगी, जा रहे हैं और सिर्फ सो रहे हैं, गए खाए और सो गए, टांगे पलटी घोड़े फरार, राइट। कुछ लोग तो 2 दिन, कुछ लोग मैं आपको बताऊं लॉ में उठ ही नहीं पा रहे, या उठ करके ऐसे आंख ऐसे हो रहा है या नहीं हो रहा है। अब कुछ लोगों को समझ में आ रहा होगा कि फाउंडेशन ही बहुत अच्छा था, <laughs> ये किधर आ गए हम, ये किधर आ गए हम। होता है बेटा, होता है। पर एक बात बताऊं तुम्हारे को, बड़ी बड़ी इनकम के लिए मेहनत भी बड़ी करनी पड़ती है। इतने आसानी से मिल जाता तो बहुत से लोग वो होते जो तुम बनने की कोशिश कर रहे हो। समझ में आ रही बात? पर आप सोच करके देखो, 1 करोड़ 40 लाख की जनता पे हम सिर्फ 4 लाख चार्टर्ड अकाउंटेंट है। 1 करोड़ 40 लाख, तो वन एज टू कित, 140 करोड़, सॉरी मैंने कुछ गलत बोला, 140 करोड़ की जनता पे हम सिर्फ 4 लाख चार्टर्ड अकाउंटेंट है, एंड उसमें से भी 40,000 तो आउट ऑफ इंडिया गए। तो आप वन चार्टर्ड अकाउंटेंट कितने लोगों को सर्व करने का कैपेसिटी रख रहा है ये देखो। और ये तो सिर्फ इंडिविजुअल है, आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन अलग, कंपनी अलग, फर्म अलग। आप सोच करके देखो कितना बड़ा स्कोप है। यस और नो, कितना बड़ा स्कोप है। तो ये जो तुम कर रहे हो ना, इसमें तुम्हारे को मैं ईमानदारी से बताता हूं, दो बहुत बेसिक बातें मैं तुमको बताता हूं। पॉइंट नंबर 1, अभी 10-15 दिन ना तुम सब में बहुत जोश रहेगा, 10-15 दिन तुम में बहुत जोश रहेगा। यस और नो? ये इधर जो सबसे लास्ट बेंच पे बैठा है उसको बोल बेटा फोन बाजू रखे, बेटा फोन बाजू रख, वो अपने बाबू को बाद में मैसेज करना, अभी लिखना I am in Viju sir lecture, it's not possible to talk to you.
मैं तुम सबको बता दूं, इधर खड़े रह के ना सब दिख रहा है एंड तक सब, ठीक है? तो ये मत करो। और तुमको ऐसा लग रहा होगा कि भाई इतने इतने बच्चों के बीच में क्या क्या रहने वाला है, तुम्हारे लिए पहली बार है। हम पिछले दस साल से यही कर रहे हैं, हम पिछले दस साल से यही कर रहे हैं, तो हमारे को सब समझता है। धंधे पे ध्यान दे। अभी क्या होगा मालूम है क्या तुम्हारे को, पहले पंद्रह दिन तुमको बहुत जोश होता, ठीक है, वो पहले दिन अपने आप से कमिटमेंट रहता, अब तो इंटर में पहले दिन से पढ़ेंगे, वो फाउंडेशन जैसी गलती नहीं करने का है, वो फाउंडेशन जैसी गलती नहीं, वो पहले दिन से पढ़ेंगे। पता है मैं एग्जैक्टली ना आपसे पंद्रह दिन बाद वापस पूछूंगा, क्योंकि अगले पंद्रह दिन पता है क्या होने वाला है, ये डेली शेड्यूल चलने वाला है, डेली टेन आवर्स। और अभी ना बेटा तुमको होमवर्क मिलने चालू नहीं हुए हैं, क्योंकि क्या है दो ही दिन हुए हैं, ये बात अलग है तुमको पांच दिन लग रहे हैं, <laughs> अभी दो ही दिन हुए, आज तीसरा है, <laughs> समझ आ रहा है? अभी ना बेटा होमवर्क मिलने नहीं चालू, अभी किसी सब्जेक्ट का होमवर्क नहीं मिलना चालू है ना लॉ का, ठीक है, लॉ का तो डीके ने देना चालू कर दिया क्या, हो गया। मतलब तुम्हारे तीन सौ क्वेश्चन होते इस बार, इस बार हमारी मेरी और डीके की शर्त लगी है, पहले तीन सौ कौन कंप्लीट करता, पहले तीन सौ क्वेश्चन कौन कंप्लीट करता, ठीक है। नहीं नहीं ये है हमारा हर बार का ही है। पिछले बार पिछले बार दो सौ अस्सी क्वेश्चन का था, इस बार तीन सौ क्वेश्चन का। हम बोले मैंने और ज्यादा सॉल्व कराना है। तो पहले पंद्रह दिन बहुत जोश रहेगा, पंद्रह दिन के बाद ना तुम्हारे को समझ में आएगा जीवन क्या है, ठीक है, क्योंकि पहला संडे ना तुम सब एंजॉय करोगे। ये जो पहला संडे आ रहा ना, तुम सबको पहले क्या होगा मालूम है, पहले सुबह उठते कपड़े धोना है, ठीक है। अभी तो क्या है नया नया बैग है तो रोज नए निकल रहे हैं, पर कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जो लिमिटेड ही होते हैं, <laughs> वो आएंगे संडे के दिन एक साथ। क्योंकि क्या है अभी तो सुबह उठ रहे, पहले लाइन में लगना पड़ता नहाने के लिए, वॉशरूम के लिए, फिर क्या है नहा धो के जैसे बाहर निकल गए अपन, सब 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 हो जाता। संडे के दिन कपड़े, फिर तुमको ऐसा लगे नहीं यार कुछ तो अच्छा खाते यार, कुछ तो अच्छा खा लेते, घर की याद आ रही। इसके बाद क्या होगा, थोड़ी देर सो लेते यार दिन भर, और जैसे ही सोगे सीधा संडे खत्म हो जाएगा। मैं गारंटी दे रहा हूं तुमको, जैसे ही सोगे संडे खत्म, सीधा संडे खत्म। और तुमको याद आएगा मां कसम कल सुबह उठना है। अभी बीस पच्चीस दिन बाद ना तुम उठोगे नहीं, तुम्हें झटका लगेगा, शिट लौ गया, तुम उठोगे ना तुमको झटका लगेगा। एक महीने बाद तुम्हें किसी से बात करने की इच्छा नहीं होगी। वैसे आप देखिएगा अभी भी तुम घर जा रहे होंगे ना, क्या हो रहा होगा, मम्मी और कसा है? हाँ बढ़िया मम्मी, जेवण केला? हाँ मम्मी, बाकी सगळं चांगलं मम्मी। बात ही करने की इच्छा नहीं होती भाई, ठीक है। कोई मासी आसी ने फोन किया और कैसा पुणे में ये वो, देखो पता है उसकी उसने ऐसा किया, वो, वो ऐसा हुआ, मेरे को क्या कर रहा है, मेरे को क्या कर रहा है, मेरे को मत बता भाई। पंद्रह मिनट के ब्रेक में सुसु जाने नहीं मिलता मेरे को, साला गेट खोल के बाहर जाने को पंद्रह मिनट लग जाते हैं। सही है कि नहीं? पर मैं तुम्हारे को एक बात का गारंटी देता हूं, गारंटी, गारंटी, तीन साल ना यहां से स्लॉग करो, मतलब फटे हाल मेहनत करो, ऐसा समझो तुम्हारा जीवन ही यही है। जितनी डिफिकल्टी है सब एक्सेप्ट करो, बहुत डिफिकल्टी आएगी, मैं तुम्हारे को बताता हूं। सबसे पहले जो टूटेगा ना वो होगा तुम्हारा इमोशनल ट्रॉमा, क्योंकि तुम दिन भर अकेले बैठे हो, लॉजिकली बहुत सारे लोगों के साथ बैठे हो पर किसी से बात नहीं कर रहे हो, और तुम थे भयानक टॉकेटिव, समझ में आ रही है? फाउंडेशन में इतने मस्ती खोर थे, इससे बात कर रहे हो, उससे, वो लास्ट बेंच पे लड़की बैठी उससे भी बात कर रहे, तुम थे भयानक। अब तुम दिन भर ऐसे बैठे हो और हर टीचर को एक मिनट देख के तो सोच ही रहे हो, छोड़ना प्लीज, प्लीज छोड़ दे भाई। <laughs> और हर टीचर INTER में ना तुम्हारी एक्स्ट्रा लेक्चर लेने बैठा है कि भाई नहीं, उसको कहां पांच मिनट भी एक्स्ट्रा मिले वो खींच डालेगा। ये होगा, ये होगा, सब होगा। पहले तुम इमोशनली टूटोगे, फिर तुम फिजिकली टूटोगे। फिजिकली का मतलब क्या होगा कि भाई तुम्हारी हालत खता खराब हो जाएगी बिल्कुल, क्योंकि तुम मंडे से लेके टेक्निकली संडे तक के वर्क कर रहे होंगे। क्योंकि संडे के दिन तुमको लगेगा भाई हफ्ते भर जो पढ़ा एक बार तो बुक खोल लूं, अभी तो नया नया है, तुमको इतना इंपैक्ट समझ नहीं आ रहा। पर अगर INTER पास करना है ना बेटा, आंधी आए तूफान आए या अंबर फट जाए, रोज जितना हुआ है जाके एक बार बुक खोलनी पड़ेगी। तुम, तुमको समझ नहीं आ रहा है अभी, तुम जितना एक दिन भी गैप कर रहे हो ये उतना ज्यादा कंपाइल हो रहा है, और कुछ कंपाइलेशन बाद में कंप्लीट नहीं होने वाला। पर अगर तीन साल तुमने लगा के मेहनत करी ना, इंक्लूडिंग अटेम्प्ट, तो मैं तुम्हारे को बोल रहा हूं कि तुम जो सोच रहे हो उससे बहुत ज्यादा मिलेगा। कौन सा ऐसा डिग्री है बे जो तीन लाख के इन्वेस्टमेंट में पहले साल में तीन सौ परसेंट रिटर्न देता, नाइन लाख।
पहले साल में रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। चलिए एक छोटा सा पार्ट ऑफ मोटिवेशन समझाता हूं, जरा ध्यान से सुनना। इसको दो मिनट के लिए बाजू करो, सिर्फ समझना अपनी क्या इच्छा है आज के दिन। सबसे पहला, तुम जिस दिन सीए कंप्लीट करोगे, सीए कंप्लीट करके तुमको पहला सैलरी आएगा। अगर नाइन लाख के हिसाब से टीडीएस वीडीएस कट करके भी माना तो सिक्सटी एट थाउजेंड का पहला सैलरी आएगा, सिक्सटी एट टू सेवेंटी थाउजेंड का पहला सैलरी आएगा। जैसे ही पहला सैलरी आएगा, आप समझना तुम्हारे चार साल पांच साल की भुखमरी, गरीबी गरीबी, भुखमरी, आर्टिकलशिप का चिल्लर, ये सब चिल्लर ही है वो तुम्हारे लिए, ठीक है। पहला मिलेगा। अपन पहले क्या सोचते हैं, नहीं यार मम्मी के लिए साड़ी लेनी है, पापा के लिए ड्रेस लेना है, हाँ या हाँ, ठीक है। चल एक बात समझ, कितने मम्मी के लिए साड़ी लेंगे तीस हजार रुपए की, पप्पा के लिए सफारी सूट कपड़े लेके आएंगे तीस हजार, चल ठीक है। फिर वो भिखमंगे भाई बहन अपने छोटे, वो अपने भिखमंगे, वो जिनको हॉस्पिटल से उठा के लाया, भाई भाई सीए बन गया भाई, तो भाई सीए बन गया ना भाई, भाई देना भाई। वो भी भिखमंगा कुछ तो मांगेगा कि नहीं मांगेगा? उसको अपन बोलेंगे एक काम कर, आठ हजार बचे, जा तू भी जाके कुछ ले ले, अंडरवेयर बनियान ले ले जा। दिया उसको, पहले मंथ का सैलरी खत्म। तू अब सोच के देख तेरे को क्या क्या चाहिए, मैं तेरा सब जोड़ता, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट मंथ तुमने काम किया, नेक्स्ट मंथ में सैलरी है। अब तुमको ऐसा लगेगा कि यार वो दोस्त जो बोल रहे थे भाई तो सीए बन गया भाई, पार्टी देना भाई, भाई यार पार्टी देना यार, ऐसा क्या। और तुमने भी आज तक के कभी कोई क्लब नहीं गए, जबकि तुम्हारे सारे दोस्त Instagram पे डाल रहे थे, ना कोई क्लब गए, ना कोई पार्टी, यस, ना कोई दिवाली मनाओगे, ना कोई न्यू ईयर, फाउंडेशन वालों का तो कल न्यू ईयर भी गया। समझ में आ रही है बात? सब गवाओगे। तुम सोचोगे भाई अब दोस्तों को पार्टी देना है, तीस हजार का पार्टी फेंक के मारा तुमने टू बी एच के में, तीस हजार रुपए का पार्टी, कितने का पार्टी? तीस हजार। सोच और सोच। अब तुमको लगेगा यार इतने लोगों के साथ उठना बैठना है, अपने कपड़े ढंग के होने चाहिए, ठीक है, एटलीस्ट अपने कपड़े ढंग के होने चाहिए, अपने पास एक अच्छा लेदर बैग होना चाहिए। अब आईसीएआई का दिया हुआ नेशनल कन्वेंशन का बैग लेके नहीं जा सकते, ठीक है, तो तुम अपने लिए एक लेदर बैग खरीदोगे, ले लेदर बैग दस हजार रुपए, यस, फॉसिल का बैग, लेदर बैग दस हजार रुपए। तुम बोलोगे नहीं यार इतने लोगों के सामने जाना पड़ता, जूते भी अच्छे लेने पड़ेंगे, है सोनू, इतने लोगों के सामने मिले बीस हजार रुपए। एल्बर्टो टॉरेस ले बीस हजार रुपए के जूते, बराबर। अरे स्पोर्ट्स शूज भी लेने पड़ेंगे ना, हाँ ले और बीस हजार रुपए के स्पोर्ट्स शूज। अरे चप्पल लेनी पड़ेगी क्रॉक्स तीन अलग कलर की, बीस हजार की और चप्पल, ठीक है। शूज अस्सी हजार के एक जूते अपन नहीं लेते, अपन ने सीए किया हुआ रहता, अपने को फाइनेंशियल मैनेजमेंट समझता, यस और no? Not comparing to anyone, but अपने अपने गोल्स है सबके। कोई एक अस्सी हजार का लेगा और हम बोलेंगे हम दस अस्सी हजार के लेंगे क्योंकि हमको अलग अलग फंक्शन अटेंड करना है, बराबर है। अब इसके बाद तुम क्या सोचोगे, ये महीने का सैलरी खत्म, अगले महीने का भी कुछ सैलरी उड़ गया, कार्ड लिया तुमने, अगले महीने का सैलरी आया, तुम क्या बोलोगे, भाई बेल्ट अच्छा लेना है, बेल्ट अच्छा लेना है, चल ले दस हजार रुपए के बेल्ट लिए। फिर तुम बोलोगे नहीं यार अलग अलग ओकेशन के हर कलर के लिए शर्ट रहेंगे, अपनी किसी बहन या दोस्त को लेके जाओगे, जितने कलर के शर्ट मिल रहे सब उठा ले, राइट। पचास हजार के शर्ट खरीदे तुमने। फिर क्या, अरे शर्ट पे अकेले थोड़ी, पैंट भी तो पहननी पड़ेगी ना, चल अस्सी हजार रुपए की जीन्स, अस्सी हजार रुपए की जीन्स लिया, हर कलर की एक जीन्स, हर पैटर्न की एक जीन्स, ठीक है। चश्मा भी लेना पड़ेगा ना भाई, पांच छह आई वेयर्स, दस हजार रुपए के गॉगल्स, भाई परफ्यूम भी लगाना पड़ेगा लाइफ में, अरे हाँ या ना, परफ्यूम भी लगाना पड़ेगा, पचास हजार रुपए का परफ्यूम, शनैल का परफ्यूम, ये एक ब्रांड है। <laughs> मैंने गाली नहीं दी, मैं ये एक ब्रांड है, सच में शनैल एक ब्रांड है, ठीक है। पचास हजार के परफ्यूम। और क्या चाहिए अपने को? अरे भाई अपने को अपने लिए फोन भी चाहिए ना, हाँ या ना। ये ले डेढ़ लाख रुपए का फोन, उष्ट सफरचंद, अपन क्या लेंगे, उष्ट सफरचंद। भाई एक आईपैड लैपटॉप वो भी तो लेना पड़ेगा, काम करना रहता है उसमें, ले डेढ़ लाख रुपए का लैपटॉप, ठीक। क्या चाहिए लड़कों को? कावासाकी निंजा या बीएमडब्ल्यू की बाइक, चार लाख रुपए, ठीक है। लड़कियों के लिए पच्चीस अलग प्रकार के पर्स, यहां से लेते हुए हाथ के क्लच तक, पर लगेंगे ना यार, एक्सेसरीज है यार। चल ले, तेरे को भी दिया बेटा एक पेटी, एक पेटी के, अरे सिर्फ पर्स लेने का अलग अलग कलर के, ठीक है, हो गया। और क्या चाहिए अपने को? और कुछ है? पांच पेटी और पकड़, चल पांच पेटी और पकड़, और भी ठीक है, बराबर। सन्ड्री एक्सपेंसेस, पांच लाख के सन्ड्री एक्सपेंसेस, चल कैलकुलेटर है, चलो एक मिनट जोड़ो ना, पांच और एक छह और चार दस, ग्यारह पचास, तेरह, सिक्सटीन लाख, सिक्सटीन पॉइंट सेवेंटी ऐसा कुछ लोग बोल रहे हैं, ठीक है। मैं क्या बोल रहा, मैं क्या बोल रहा, सुनना, अपन घूमने भी जाएंगे, ठीक है, इधर या उधर जैसा भी, अपन घूमने भी जाएंगे ना यार, इतनी मेहनत काहे के लिए किया, वहां जाके खर्चा टिप वगैरह सब, चार लाख रुपए और, बीस पेटी, बीस पेटी। आज हम जितने भी खर्चे सोच सकते हैं, ये तुमको भी मालूम है, बीस हजार के शर्ट्स तुमको लेने बोले तुम बिल्कुल नहीं ले पाएंगे। पचास हजार का परफ्यूम, तुम बोलोगे सर पांच सौ रुपए में तीन मिलते लक्ष्मी रोड पे, प्स।
पर मैं बोल रहा हूं सब हाई एंड पकड़। अब डोंट यू थिंक मैंने सारे वो एक्सपेंसेस पकड़े जो तुम डेफिनेटली करने नहीं वाले, बराबर? तो भी कितना, 20 पेटी, ठीक है, एक बाइक, एक स्कूटी, एड सन्ड्री एक्सपेंसेस, सारे एक्सेसरीज जोड़ दिया। लड़कियों के लिए जितने कलर है, 7 कलर में जितने 80,000 कलर है सब जोड़ लिए, तो भी वो आ गए मैटर ऑफ 2 इयर्स और 2.5 इयर्स, 9 लाख इंटू 2। दम लगा के भी खर्चा कर दिया ना, तीसरे साल सोचना पड़ जाएगा पैसा का खर्चू किधर। पूरा दम लगा लिया ना तुमने, पूरा दम, शनैल का परफ्यूम लेके भी लगा लिया ना, तीसरे साल में तो सोचना पड़ जाएगा पैसा आ तो रहा है, पैसे का करूं क्या। समझ में आ रही बात? दिस इज द पावर। समझ में आ रही बात? तुमने अपनी मतलब बिल्कुल जी भर के भी खर्चा कर लिया, जी भर के, पर एक मिनट के लिए सोच के देखो, जब घड़ी लेने जाओगे पप्पा के लिए, अपने पप्पा के लिए 50,000 रुपए का एक रोलेक्स का घड़ी लोगे, तुमको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला तीसरे साल में। पर ये सोचो तुम्हारे पप्पा ना 50 लाख लोगों में बताएंगे मेरे बेटे ने रोलेक्स दिया, मेरे बच्ची ने रोलेक्स दिया, और तुमको कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। मैटर ऑफ 1 मंथ या एक आध हवाला ट्रांजैक्शन कर लो, सब खत्म। तो ये जो तुम सोच रहे हो ना आज कि यार बहुत मेहनत है, ये है वो है, कुछ लोग तो सच में 2 दिन में डाउट क्रिएट करने लग गए, मेरे से हो भी पाएगा क्या। डोंट वरी, स्लॉग स्लॉग करो, 2 साल स्लॉग करो, मैं आपको गारंटी देता हूं कि 2 से 3 साल बाद जो आपका लाइफ होगा ना वो बहुत अलग होगा। आप देखेंगे कभी भी ये इतने जो खर्चे मैं आपको बता रहा हूं, तुम इसमें से आधे भी कर दो ना तो तुम मोर देन सेटिस्फाइड रहोगे, आधे भी कर दो तो। और आपने कभी भी देखा होगा सीए पैसा बहुत कमाता, लेकिन आप कभी सीए को बहुत बड़ी स्वैंकी कार्स के साथ नहीं देखोगे। पूछो क्यों? और यही डॉक्टर भी कमा रहा होगा, पर डॉक्टर्स को आप बहुत सारे स्वैंकी कार्स के साथ देखोगे, हमको नहीं देखोगे। पूछो क्यों? पूछो ना क्यों? भाई जो डॉक्टर है ना उसने एफएम पढ़ा हुआ नहीं होता है, और हमने एफएम पढ़ा हुआ होता है। हम बोलेंगे साला 40 लाख रुपए का बीएमडब्ल्यू लेंगे, रहेंगे तो वो पार्किंग में ही रहेगा तो वो पार्किंग में। रादर मैं 20 लाख का कार लेता, बचे हुए 30 लाख रुपए मैं यू नो एक 1 बी एच के फ्लैट लेता, उसको रेंट पे देता, उससे रेंटल इनकम कमाता, इस रेंटल इनकम में से भी 30% टैक्स डिडक्शन में जाएगा और इससे और वेल्थ जनरेट होगा। हमने एफएम पढ़ा हुआ होता है, तो ये हमारे साथ तकलीफ है। पैसा नहीं है इज नॉट अ इशू, बट हमको क्या है, अननेसेसरी खर्चा करना जमता ही नहीं। और इसका एक बहुत बड़ा रीजन है, जब हम टीनेज में होते हैं ना, हमारा दिन भर टाइम किसी क्लास में जाता है जो हमको पैसे खर्चा नहीं करने देता कहीं और, तो वो आदत ही खत्म हो जाती कि कहीं खर्चा करना है। Are you getting the point? So slog, everything will be done. याद रखिएगा, आपकी हर रिसीट रेवेन्यू रिसीट ही रहेगी।
<laughs> आपकी हर रिसीट रेवेन्यू रिसीट ही रहेगी। चल बेटा आजा, हम बात कर रहे हैं कंट्रीब्यूशन वर्सेस वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन, ठीक है, कंट्रीब्यूशन वर्सेस वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन। चलो आओ, अब जरा ध्यान से सुनिएगा। आप सबने मिलकर के अपना एक एक फ्लैट ले लिया प्रेस्टीज पॉइंट पुणे के अंदर में, ठीक है। अब आपको नहीं लगता आप मंथली मेंटेनेंस पे करेंगे? अब मेंटेनेंस का पैसा आप किसी ना किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को देंगे, बराबर। कोऑपरेटिव सोसाइटी के हाथ में क्या ये इनकम है? क्या कोऑपरेटिव सोसाइटी के हाथ में इनकम है? वेल, ये इनकम नहीं है, ये है कॉमन कंट्रीब्यूशन। अगर मैंने बोला कि चलो बच्चों ठीक है, अगले संडे हम सब मिलके सिंहगढ़ पे चलते हैं और सबसे हमने सिर्फ पचास पचास रुपए लिए, ये पचास पचास जो हमने कलेक्ट किया, आपको लगता है ये क्लास की इनकम हो गई? ये कॉमन कंट्रीब्यूशन है, इसे इनकम नहीं माना जा सकता। ये क्या है बेटा? कॉमन कंट्रीब्यूशन है। इसमें से हम खर्चा करेंगे और बचा हुआ जो पैसा रहेगा वो वापस डिस्ट्रीब्यूट करेंगे या सेव करेंगे फ्यूचर एक्सपेंसेस के लिए। तो ये जो सोसाइटी पैसा कलेक्ट कर रही है, that is a common contribution that can not be treated as income, that can not be treated as income. अब आते हैं वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन पे। कल मैंने एक एग्जांपल दिया था, विज्जू गया, विज्जू गया तिरुमला तिरुपति देवस्थानम ट्रस्ट, टीटीडीएस, तिरुमला तिरुपति देवस्थानम ट्रस्ट, और विजय ने वहां पे पचास लाख का डोनेशन दे दिया इस ट्रस्ट को। अब बताइए ट्रस्ट जो ये पैसा कलेक्ट कर रहा है, is it a common contribution? No. तो ये जो टीटीडी को मिल रहा है, क्या टीटीडी के लिए ये इनकम है? Yes. Voluntary contribution is an income, common contribution is not an income. Voluntary contribution खुद होके मैंने डोनेट कर दिया, राइट, पर ये किसी कॉमन पर्पस, उसी के मेंबर के कॉमन पर्पस के लिए यूज नहीं हो रहा है। It will not be treated as in, it will be treated as income. अगर ये खुद के मेंबर्स के लिए यूज नहीं हो रहा तो, तो it will be treated as income. Are you getting the point? Yes. अब एक ही सोसाइटी के कॉमन कंट्रीब्यूशन क्या है? कॉमन कंट्रीब्यूशन इनकम नहीं है क्योंकि वो टेक्निकली आप ही के लिए यूज हो रहा है। यस और नो? बस एक चैनल से जा रहा है। अब तिरुमला तिरुपति देवस्थानम ट्रस्ट ये एक सेपरेट पर्सन है जिसको आप वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन रिसीव कर रहा है, यस, जिसको हम कहते हैं डोनेशन, जिसको हम क्या कहते हैं? So voluntary contribution is nothing but donation. Voluntary contribution is nothing but donation. Donation is considered as income. किसके लिए इनकम मानी जाएगी? Tirumala Tirupati Devasthanam trust. Are you getting the point? So common contribution is not an income but voluntary contribution is an income. इधर देखो, ये चीज आपके इधर भी लिखी है, आइए इधर, पॉइंट नंबर टू पढ़िए इनकम का, वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन रिसीव्ड। तो बताइए, आप दगड़ू शेठ गणपति मंदिर में जाकर के जो डोनेशन बॉक्स में पैसा डाल रहे हैं, क्या दगड़ू शेठ गणपति मंदिर ट्रस्ट के लिए वो इनकम है? यस, वो इनकम है, दैट्स अ वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन। यही आप कॉमन कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं अपने सोसाइटी के अंदर में, लेट्स से गणपति का चंदा, वॉलेंट्री कंट्रीब्यूशन जो गणपति के लिए रिसीव हो रहा है, is that an income of your society? No, that's a common contribution. समझ में आ रही है बात? हाँ जी
सर आपने जैसे सिंहगढ़ ट्रैक का एग्जांपल दिया, अगर उसमें आपने सबसे पचास पचास रुपए कलेक्ट किए, बट मान लो आपको मना है कि सबको उधर पार्टी देंगे और आपने वॉलेंट्री और कंट्रीब्यूट किया, तो फिर उसका क्या होगा?
जी। हम्म, मेरे को लगा कि चलो मैं बच्चों को पार्टी देता हूँ सिंहगढ़ पे, मैं, तो ये मेरी इनकम है या एक्सपेंसेस है?
उसके लिए अ, मान लो।
जिस बच्चों को दे रहा हूँ उसके लिए ये इनकम है क्या? नहीं, ये उसके लिए इनकम नहीं है। Is this done? चलो सर, अब हमारा वर्ड खत्म होता है इनकम। कौन सा वर्ड खत्म होता है? इनकम। चलो इनकम में क्या क्या डिस्कस किया देखते हैं। Everybody, is income defined under income tax? Yes, under section 224. Can income be legal or illegal? Yes. Income tax has nothing to do with legal or illegal. Third, income means receipt. पर हर receipt इनकम नहीं होती। सो हम जब भी पैसा मिलेगा, हमारा क्लास का बच्चा सबसे पहले उसे किस पार्ट में डिवाइड करेगा? Capital receipt, revenue receipt. Yes और no? Capital receipt are always chargeable to tax, but revenue receipts are on not, uh, sorry, revenue receipts are always chargeable to tax, capital receipt are not chargeable to tax unless specifically specified. Yes or no? यहां से हमने कुछ और प्रकार के इनकम देखा जो आपके मन में नहीं आए पर मेरे को लगा आपको बतानी चाहिए। पहला पिन मनी। चल मेरा बच्चा, पिन मनी मतलब जो हाउस होल्ड के लिए पैसा दिया जाता है, इज इट एन इनकम? नो। पर इसको इन्वेस्ट करके अगर कुछ पैसा आया, is it an income? Yes. अगर डिस्प्यूट है तो क्या एओ के पास पावर है कि वो दोनों को इनकम मान करके दोनों से टैक्स कलेक्ट कर सकता है? यस। फिर कॉमन कंट्रीब्यूशन जो किया जा रहा है उसके मेंबर्स के लिए यूटिलाइज करने के लिए, it is not an income. But कोई खुद डोनेशन कर रहा है, वॉलेंट्रीली कंट्रीब्यूट कर रहा है किसी ऑर्गेनाइजेशन को, is it an income for that organisation? Yes. Are you getting the point? अच्छा, अब आप मुझे बताइए सोर्सेज ऑफ इनकम कितने हैं? बताओ भाई, सोर्सेज ऑफ इनकम कितने हैं? सोर्सेज ऑफ इनकम कितने हैं? बोलना मेरा बच्चा। Unlimited. But heads of income कितने हैं?
हेड्स ऑफ इनकम। भाई जी सेक्शन 14 ऑफ INCOME TAX, कुठलं? सेक्शन 14 ऑफ INCOME TAX बोलता है इनकम जो आ रही है आपकी उसे 5 हेड्स में डिवाइड करना है। उसे कितने हेड्स में डिवाइड करना है बोलो जल्दी से? 5 हेड। पहला income from salary, income from salary section 15 to 17। तो वो कहता है कि भैया आप 5 हेड में अपनी इनकम को डिवाइड करिए। पहला इनकम फ्रॉम सैलरी, तो सोर्सेज ऑफ इनकम कुछ भी हो सकता है। तो अगर आपको सैलरी से इनकम आ रहा है तो आपकी इनकम सैलरी में कंप्यूट होगी, ठीक है। दूसरा है income from house property, income from house property जिसको हम प्यार में कहते हैं एचपी, सेक्शन 22 से लेके 27, सेक्शन 22 से लेके 27, बराबर। सर 18 से 21 कहां गया? मन में तुरंत सवाल उठना चाहिए। नहीं नहीं ऐसा कैसे, मेरे से सवाल पूछो। 18 से 21 किधर है? एबॉलिश कर दिया, उड़ा दिया। INCOME TAX को जरूरत नहीं लगी, एक टाइम पे जरूरत थी, अब जरूरत नहीं है, तो 18 से 21 नाम का सेक्शन एबॉलिश कर दिया गया है। अलग-अलग कैटेगरीज ऑफ इनकम थे जो 84, 85 में ही हटा दिए। अलग-अलग कैटेगरीज ऑफ इनकम थे जिसको हटा दिया और इसके साथ मर्ज कर दिया। थर्ड, इनकम फ्रॉम पीजीबीपी, सिर्फ 2 मिनट मत पढ़ना, पूरा पढ़ना। Profit and gains from business and profession, profit and gains from business और प्रोफेशन। सो अगर तुम्हारा धंधा है या प्रोफेशनल हो तो तुम्हारी इनकम सेक्शन 28 से 44 में काउंट की जाएगी। इसको आप पीजीबीपी शॉर्टकट में बोलते हो। तो एचपी, पीजीबीपी ये शॉर्टकट वर्ड यूज्ड अलाउड है। तो एचपी ले लो, पीजीबीपी ले लो, ये शॉर्टकट वर्ड यूज्ड अलाउड है। यस। नेक्स्ट, अब किसी भी तरीके का बिजनेस कर रहे हो, किसी भी तरीके का प्रोफेशन है, उसकी इनकम कहां जाएगी? पीजीबीपी। तो देखो जॉब कर रहे हो कहां जानी चाहिए? सैलरी। दूसरा, प्रॉपर्टी अगर किराए पे दिया तो उससे इनकम कहां जानी चाहिए? एचपी। तो आपकी प्रॉपर्टी, शॉप, गोडाउन रेंट पे गया, वहां से इनकम जो आती है ये एचपी में जाती है। तीसरा है पीजीबीपी। आप किसी भी तरीके का बिजनेस किसी भी तरीके के प्रोफेशन में है, यस, तो आपकी इनकम यहां कंप्यूट होती है। फॉर एग्जांपल किसी भी एक्टर के लिए, किसी भी क्रिकेटर के लिए, किसी भी टीचर के लिए, किसी भी बिजनेस ओनर के लिए इनकी जो इनकम है ये पीजीबीपी में जाती है, irrespective of level of business. अगर कोई सैंडविच भी बेच रहा है तो उसकी इनकम पीजीबीपी में जाएगी, अगर कोई ब्रेड भी मैन्युफैक्चर कर रहा है उसकी भी इनकम पीजीबीपी में जाएगी। Are you getting the point? Next is capital gains, जिसको आप शॉर्ट में कैप गेन्स बोलते हो। सेक्शन 44 से लेके 54 या रादर 55 कर लो, तुमको है नहीं बट 55 करो। सेक्शन 45 से लेके 55 कैपिटल गेन, सेक्शन 45 से लेके 55। हम्म, पांचवा, ये कैपिटल गेन में क्या आता है? आप जब भी कोई कैपिटल एसेट सेल करते हैं ना, आप जब भी कोई कैपिटल एसेट सेल करते हैं, याद है कुछ पर्सनल इफेक्ट के एक्सेप्शन है, जब आप कोई कैपिटल एसेट सेल करते हैं तो इससे आने वाली इनकम को कैपिटल गेन में डाला जाता है। फॉर एग्जांपल शेयर्स, शेयर्स बेचोगे, गोल्ड बेचोगे, लैंड एंड बिल्डिंग बेचोगे, उसका इनकम आएगा कैपिटल गेन्स में। उसका इनकम कहाँ आएगा बोलो जल्दी से? कैपिटल गेन्स। अब जॉब किया सैलरी में जाएगा, रेंट किया प्रॉपर्टी को एचपी में जाएगा, यही हाउस प्रॉपर्टी बेच दिया कैपिटल गेन में जाएगा। समझ में आ रही है बात? बिजनेस या प्रोफेशन किया पीजीबीपी में जाएगा। अब अगर इन चारों में से कहीं नहीं जा रहा तो INCOME TAX इतना डेंजर है, उसको बोल दिया income from other sources, income from other sources, section 56 to 59। जो कहीं नहीं जा रही वो अदर सोर्सेज में जा रही है। फॉर एग्जाम्पल डिविडेंड से आने वाली इनकम या इन्वेस्टमेंट से आने वाली इनकम, सोच के देखो, मेरे को इंटरेस्ट या डिविडेंड मिल रहा है, is it a salary, is it a rental income, is it a business और profession, is it a out of sale of such capital asset? तो ये जो इन्वेस्टमेंट इनकम है वो अदर सोर्सेज में चल जाती। तो डिविडेंड हो गया, इंटरेस्ट हो गया, मैंने लॉटरी लगाई, पैसा आया, income from other sources, income from other. सोच के बताओ, मैं लॉटरी बेचता हूं, मेरी इनकम किधर आएगी? पीजीबीपी। लॉटरी मैंने जीती, सॉर्टेड है ब्रो, यस। फर्दर क्लासिफिकेशन और आगे भी मिलेंगे, पर पांच हेड ऑफ इनकम है, पहले दिमाग लगा लो। चलो पांच हेड ऑफ इनकम कौन कौन से? पहला सैलरी, फिर एचपी, शॉर्ट में बोलो, पहला salary, HP, PGBP, cap gains, IFOS.
I F O S, ठीक है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, ये शॉर्ट फॉर्म्स अलाउड है। So salary, HP, PGBP, capital gain, other sources, ये हो गए आपके sources of income and heads of income. जब हम इनकम वर्ड डिस्कस कर रहे हैं तो ये आपको पता होना चाहिए, यस और नो? अच्छा, अब जब इनकम वर्ड डिस्कस हो ही रहा है तो कुछ और भी वर्ड डिस्कस हो जाए। Gross total income and total income. Gross total income section 80B, total income section 2 subsection 45। Done. Gross total income और टोटल इनकम। अब ये ग्रॉस टोटल इनकम और टोटल इनकम क्या होती है? क्या आप जानते हैं जो हम टैक्स पे करते हैं वो टोटल इनकम पे बेस्ड होता है? जो हम, हम एग्जैक्टली INCOME TAX में कर क्या रहे हैं? हम INCOME TAX में पहले आपकी टोटल इनकम कंप्यूट करते हैं, इसीलिए मैंने आपको दो अलग-अलग वर्ड बोले, पहले इनकम और इनकम पे टैक्स। तो the first responsibility everyone out of here is we need to compute tax under various heads. जब हम पाँचों हेड की इनकम निकाल लेंगे, इसमें से डिडक्शन एग्जम्पशन माइनस कर देंगे, तब जाके क्या बनेगा? Total income, and we pay tax on total income. Sir gross total income क्या होती है? ग्रॉस टोटल इनकम का मतलब होता है income from salary, HP, PGBP, cap gains and other sources. इन सबको मिलाया, इन सबको मिलाया, राइट, इन सबको मिलाया and after clubbing and set off जो इनकम आएगी उसे हम कहेंगे ग्रॉस टोटल इनकम। तो पाँचों हेड की इनकम मिला लो, पाँचों हेड की इनकम मिला लो और इसमें क्लबिंग और सेट ऑफ कर दो। इसमें क्या कर दो? क्लबिंग और सेट ऑफ कर दो। अब ये क्लबिंग मतलब क्या होता है सर, ये भी समझाओ, आपको तो पता है मैं एवरेज बच्चा हूँ। क्लबिंग मतलब क्या होता है? कई बार इंसान अपनी इनकम किसी और को ट्रांसफर करने की कोशिश करता है।
जैसे मान लीजिए प्रेस्टीज के सामने मेरा एक प्रॉपर्टी है, एक फ्लैट है, मान लो ये फ्लैट को मैंने रेंट पे दिया, बराबर, लेकिन मैंने जो किराएदार बच्चे थे पीजी में उनको कहा जो रेंट आएगा वो आप मेरे वाइफ के अकाउंट में डिपॉजिट करेंगे। लॉजिकली सोच के देखो प्रॉपर्टी किसके नाम पे है, विजय, और रेंट मैंने किसके अकाउंट में डिपॉजिट करवाया, पल्लवी। यानी डोंट यू थिंक मैं मेरी इनकम किधर डाइवर्ट करना चाह रहा हूं, किसी और अकाउंट में। ऐसे केस में एओ क्या करेगा, वो इनकम को मेरे इनकम में क्लब कर देगा। तो क्लबिंग मतलब अगर कभी भी ऐसा लगा कि आपकी इनकम थी पर कहीं और डाइवर्ट किया है आपने in order to save tax, तो वो इनकम मेरे ही हाथ में क्लब कर दी जाएगी। तो ये एओ का एक पावर है, ये एओ का क्या है बेटा, एक पावर है। What is shut off? What is shut off? Shut off का मतलब मान लीजिए ऐसा भी पॉसिबल है ना कि मैं बिजनेस कर रहा हूं, बिजनेस से लॉस आया, हाँ या ना, मेरी इनकम को मेरे लॉसेस के अगेंस्ट में सेट ऑफ कर देंगे। Let me tell you the concept of set off, understand. Set off लिखना मत, सुन सुन सुन, अरे लिखते मत जा, पहले कंसेप्ट समझ। सपोज, सपोज कर लीजिए कि भैया रिलायंस इंडस्ट्रीज के दो बिजनेस है, एक है जियो, यस, और दूसरा है रिलायंस फ्रेश। जियो से आया प्रॉफिट 8 लैक्स और फ्रेश से आया लॉस 2 लाख। अब आप बताइए, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आके रिलायंस को कहता है तुम एक काम करो, 8 लाख पे क्या कर दो, टैक्स भर दो। आपके हिसाब से अंबानी जी क्या कहेंगे? भाई अगर तुम मेरी इनकम कंसिडर कर रहे हो तो तुम्हें मेरे लॉसेस भी कंसिडर करने पड़ेंगे। अरे हेलो, ट्रिंग ट्रिंग हेलो, अगर तुम मेरी इनकम कंसिडर कर रहे हो तो मेरे लॉसेस करने पड़ेंगे। अगर तुम्हें मेरे सक्सेस में मेरे साथ रहना है, मेरे फेलियर्स में मेरे साथ रहना होगा। कल हम ये एक पॉइंट डिस्कस कर रहे थे, whether income also include negative income बेटा। यस, ऐसा नहीं हो सकता कि आप सिर्फ मेरी इनकम कंसिडर करो, मेरे लॉसेस भी कंसिडर करो। अगर आप मेरे प्रॉफिट में 30% के पार्टनर हैं, हम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को क्या कहेंगे, अगर आप मेरे प्रॉफिट्स में 30% के पार्टनर हैं विदाउट एनी पार्टनरशिप डीड, आपको मेरे लॉसेस में भी मेरा पार्टनर रहना पड़ेगा। Are you getting the point? तो आपकी इनकम कितनी मानी जाएगी, इनकम आफ्टर सेट ऑफ कितनी मानी जाएगी? Are you getting the point? इसे कहा जाता है सेट ऑफ। इसे क्या कहा जाता है? सेट ऑफ। तो आप अब ये लिख सकते हो सेट ऑफ। दूसरी बात, क्लबिंग मतलब क्या होता है? क्लबिंग का मतलब होता है if income is diverted to avoid tax Income shall be clubbed by AO in the hands of transferor, by AO in the hands of transferor. Sir, in the hands of transferor ये समझाओ। वाह वाह, सब समझाएंगे बेटा। सपोज कर लो ये है आपके विज्जू सर, विज्जू सर के पास है एक हाउस प्रॉपर्टी, हाउस प्रॉपर्टी से आ रहा रेंट, बट ये रेंट जो आया ये आया cash, it is deposited in Pallu account, बराबर है। Now, now this should have been, this should have been taxed to VJ. This should have been taxed to VJ. Why? Because VJ is owner. Now AO will club the rental income in the income of, बोलो बेटा, VJ. Even though ये पैसा पल्लवी के अकाउंट में पड़ा रहेगा, पर उस पर टैक्स कौन भरेगा? Vijay, the real owner. So if income is diverted to avoid tax, income shall be clubbed by AO in the hands of transferor. अब यहां पे ट्रांसफरर कौन था बोलो जल्दी से, ट्रांसफरर कौन था? विजय। सो इफ विजय के पास कोई हाउस प्रॉपर्टी है, ये हाउस प्रॉपर्टी रेंट पे गई, इसमें आने वाला जो कैश है ये पल्लू के अकाउंट में डिपॉजिट कर दिया। लॉजिकली ये विजय के अकाउंट में डिपॉजिट होना चाहिए था, विजय की इनकम दिखनी चाहिए थी, पर दिख किसकी गई? पल्लू की। Credited in wrong account. AO क्या करेगा? पैसा वहीं रहने देगा, सिर्फ इनकम किसके हाथ में टैक्स करेगा? विजय। इसको, इस कंसेप्ट को क्या कहा जाता है? क्लबिंग। तो आम आदमी क्लबिंग का मतलब going to a club, commerce student clubbing का मतलब taxing any others income in others hand, किसी की इनकम किसी और के हाथ में टैक्स्ड। ये कैसे समझेगा? असेसमेंट होता है, जब एओ वेरिफिकेशन करेगा तो ही ये समझेगा, और अगर वेरिफिकेशन करते वक्त ये दिख गया तो ही क्लबिंग होगा, नहीं तो होगा ही नहीं। सीए फाइनल एक 82 पेजेस का चैप्टर है असेसमेंट, वहां पढ़ेंगे अपन। हम्म, दोनों जॉइंट ओनर रहे, एचपी का एक सेक्शन है सेक्शन 26, वहां देखेंगे कि जॉइंट ओनर रहे तो इनकम कैसे डिवाइड होगी। इज दैट डन? एक मिनट, लिखा आपने? नहीं लिखो बेटा आराम से, कोई जल्दी नहीं है। यहां से चालू करूं और थोड़ा नीचे, एक मिनट रुको, पहले मैं स्क्रीन से हट जाता। लो जी।
You give pin money. Hmm. Now understand, if you are earning salary, you are liable to tax. You are giving, let's say, not pin money to mom, you will give maintenance money to mom. तो आप मेंटेनेंस मनी जो मॉम को दे रहे हैं, मॉम के लिए ये इनकम नहीं मानी जाएगी, बिकॉज आप सैलरी अर्न कर रहे हो, आप उस पर टैक्स दे दोगे। Now if she makes investment and earn interest, it will be taxable to mom. Correct? Possible है ना, पॉसिबल है, वैसा भी पॉसिबल है, बट उस केस में इन्वेस्टमेंट उनके द्वारा हो रहा है तो इनकम उनके हाथ में टैक्सेबल होगा। यस, हाँ जी। क्लबिंग करने पे है ना, आगे है, है ये जो क्लबिंग होगा, टेक्निकली विजय ने अपनी इनकम डाइवर्ट करने की कोशिश की है तो इसके ऊपर पेनल्टी प्रोविजन आएगा, बट पेनल्टी का जो चैप्टर है वो आपको इंटर लेवल पे कवर नहीं है। Yes, but there is a penalty. जी हाँ जी, आएगा, आगे है, प्रीमेच्योर क्वेश्चन है, रख लिया जेब में। क्लबिंग, बोलो क्लबिंग क्या होती है? If income is diverted to avoid tax, income shall be clubbed by who? AO, in the hands of transferor, जिसने ऐसा करने की कोशिश की है। तो सपोज विजय का एचपी, इनका विजय का एचपी है, रेंट पल्लू के अकाउंट में डिपॉजिट हुआ, क्या विजय ने अपनी इनकम किसी और के अकाउंट में डाइवर्ट करने की कोशिश की? Yes. This should be taxed to Vijay because Vijay is the owner. Now AO will club the rental income in the income of Vijay. समझ में आ रही है बात? द बेस्ट पार्ट पता है आपको क्या है? ये जितने शब्द तुम पढ़ रहे हो ना, ये एक पूरा चैप्टर है। हम्म, बताता हूं ना तुमको, रुको तो, अभी मैजिक बाकी है, अभी खत्म नहीं किया मैंने, शुरुआत की है। आओ वापस। सर कहाँ हैं हम, अब भी लिखना बाकी है। ले बेटा लिख।
Is this done? तो जो भी डाउट है, मैं क्या बोल रहा हूं, आप में से एक का भी डाउट अनक्लियर नहीं रहेगा, इंक्लूडिंग जितने लोग ऑनलाइन बैठे हैं। रुको तो प्रॉब्लम पता है क्या क्या है, सब्जेक्ट तुमको इतना इंटरेस्टिंग लग रहा है कि तुमको बहुत सारी क्यूरोसिटीज आ रही है, ऐसा हुआ तो क्या, वैसा हुआ तो क्या, क्योंकि मैटर है इनकम का और उसके बाद टैक्स का। इनकम है जो तुमको कमानी है और टैक्स है जो तुमको देना नहीं है। तो तुम तो तुम तीसरे ही दिन से ना टैक्स चोरी करने के दिमाग लगा रहे rather than understanding the tax. पहला एस्पेक्ट, पहले लॉ को समझो, फिर तुम उसको चोरी करने का दिमाग लगाओ। पर तुम पता है क्या कर रहे हो, पहले ही चोरी करने का दिमाग लगा रहे, लॉ गया तेल लेने। रुको जरा, सब्र करो। मैंने आपको कल शायरी क्या बोली थी, एक ही दिन में समझ लोगे क्या मुझे, मैंने खुद को बनाने में सदियां बिताई है। रुको तो आएगा, मैं जिस हिसाब से लेके जा रहा हूं उस हिसाब से चलो, थोड़ा सा पांच दस मिनट के लिए। हम कौन से वर्ड पे थे? इनकम। हम कौन से वर्ड पे हैं? इनकम। इनकम को ढूंढते ढांढते नीचे आए, तब पता चला there are sources of income, और INCOME TAX में हम इसे हेड में क्लासिफाई करते हैं। याद होगा तो आप अकाउंट्स में ऐसा नहीं करते, याद होगा तो आप अकाउंट्स में ऐसा नहीं करते, लेकिन आप यहां ऐसा कर रहे हैं। यस, तो इधर आइए, salary, HP, PGBP, capital gain, other sources. Yes और नो? Other sources. तनीषा बेटा आपके चैट जो है वो मेरे को विजिबल है, पर कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी का आपको जवाब नहीं देना है, मैं नहीं दे रहा हूं। यहां से हम आगे बढ़े, हमने समझा और भी दो कंसेप्ट होते हैं, gross total income, total income. जो ये पांच हेड पढ़ के आए, जब आप इस पांचों हेड की इनकम को जोड़ दोगे, मतलब ये आ गया सैलरी, ये आ गया एचपी, ये आ गया पीजीबीपी, ये आ गया कैपिटल गेन, ये आ गया अदर सोर्सेस, इन सबको जोड़ लिया। इसमें ऐसी इनकम जो मैंने कहीं और डाइवर्ट करी थी पर एओ ने पकड़ ली, वो भी इसमें जोड़ दी। इस चैप्टर को क्या बोलते बोलो? क्लबिंग। इसमें से मुझे एक बिजनेस में लॉस आया था, मैंने इस लॉस को क्या कर दिया? माइनस। इसको क्या बोलते हैं? Set off. अब ये जो बच गया इसे क्या कहेंगे? Gross total income. इसे क्या कहेंगे बोलो जल्दी से? Gross total income. समझ में आया? ऐसे कैसे समझा बोलो? नहीं समझा? वापस से सुनो, पांच हेड को जोड़ेंगे। पहला फिर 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 ये पांच हेड जुड़ गए। अब मैंने ऐसी सारी इनकम जो कहीं और डाइवर्ट कर दी, मेरे को उस पर टैक्स नहीं भरना था, मैंने जानबूझ के डाइवर्ट कर दी, एओ वो इनकम को भी पकड़ेगा और इसमें जोड़ देगा। ये जो चैप्टर है इसको क्या बोलते हैं? जो कहीं और डाइवर्ट करी हुई और मेरे में जुड़ी, इसको बोलते हैं क्लबिंग। अब इसमें से एक आध जगह कहीं लॉस था तो ये लॉस हमने हटा दिया। अब ये जो लॉस हटाया इसको क्या बोलते? सेट ऑफ। यानी क्या मैं कह रहा हूं, मेरी net income after losses taxable है। ये जो नेट इनकम आफ्टर लॉसेस है, net income after losses and after clubbing, इसे क्या कहा जाता है? ग्रॉस टोटल इनकम। कल का फिर समझा तुमको? बोलो नहीं समझा। अरे नहीं समझा बोल रहा हूं ना मैं, नहीं समझा बोलो, नहीं समझा। उप्स, बोलो नहीं समझा। हाँ जी, ये क्या है? सैलरी। फिर क्या है? फालतू के जवाब दिए ना, रिमोट रिमोट बहुत मारेगा, मैं बता रहा हूं तुम्हारे को। मैं जो दिखा रहा हूं, जो अज्यूम करा रहा हूं कर लो। पहले क्या है? Salary, HP, PGBP, capital gain, other sources, ये पांच हेड की इनकम बन गई। इसमें मैंने कहीं और डाइवर्ट करी हुई इनकम को जोड़ दो, इस चैप्टर को क्या बोलते हैं? इसमें से किसी पर्टिकुलर हेड का लॉस माइनस कर दो, बराबर। अब जो नेट बच गया ये क्या है? ग्रॉस टोटल इनकम। समझ में आ रही है बात? ये हो गया gross total income. Gross total income clear है? पर क्या हम ग्रॉस टोटल इनकम पे टैक्स देते हैं? आंसर इज नो। क्या हम ग्रॉस टोटल इनकम पे टैक्स देते हैं? We pay tax on total income. अब आप ये पूछेंगे sir what is total income? Total income means gross total income minus deduction under chapter 6A। ये बन गया आपका total income. So gross total income minus deduction under chapter 6A। सिर्फ इनकम वर्ड खोदे जा रहा हूं दो घंटे से। कौन तुम्हें यूं प्यार करेगा जैसे मैं कर रहा हूं? हाँ?
इतने में डिमांड सप्लाई का डिमांड यूनिट खत्म होता था अपना, पांच इलास्टिसिटी वाला याद आ रहा क्या? <laughs> साले एक ही वर्ड चले जा रहे जब से। चलो, gross total income minus deduction, gross total income minus deduction. Wait a moment, क्या हमने डिडक्शन वर्ड देखा? यहां भी देखा था, पर मीनिंग समझा? अपन कौन से बच्चे हैं? अभी तो डिडक्शन और एग्जम्पशन और दो वर्ड बाकी है जो समझने पड़ेंगे, तो समझेंगे ये है क्या। तो मैं फिर से यहां आया, पहले ये समझो टोटल इनकम क्या है। What is total income? Gross total income minus deduction, क्या बनेगा? Total income. We pay tax on total income, we pay tax on total income. मस्त है, इसको लिपस्टिक लगाओ, lipstick lipstick. We pay tax on total income. So बच्चे, तुझे नहीं लगता अब INCOME TAX में करना क्या है, इस पूरे चैप्टर में करना क्या है? Why the hell we are here? पहले पांच हेड की इनकम निकालेंगे, फिर क्लबिंग जोड़ेंगे, इसमें से सेट ऑफ माइनस करेंगे, क्या मिलेगा? Gross total income. Gross total income से क्या माइनस करेंगे? डिडक्शन। फिर क्या मिलेगा? Total income. और जब टोटल इनकम निकल जाएगी, ये INCOME TAX का पहला वर्ड होगा इनकम। अब इस इनकम पे दूसरा रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या निकालेंगे? Tax. This is your whole task under this subject. पहले इनकम निकालो और इनकम पे टैक्स निकालो, and that's why the name of the subject is income tax. समझ में आया? अब मैं तुम्हें समझा पाया हूं what is the heading of this subject. अब मैं तुम्हें क्या समझा पाया हूं? What is the heading of this subject. समझ में आया? नहीं नहीं, ऐसे कैसे समझा? बोलो नहीं समझा, मैं फिर से समझाऊंगा। सुनो, इधर इधर पांचों हेड बोलो। पहला हेड, ये बन गए पांच हेड। मैंने किसी और के पास डाइवर्ट करी थी, एओ को मिल गई तो जोड़ेगा। सर मिली ही नहीं तो? अरे जब मिली ही नहीं तो फिर क्या फायदा? मतलब जुड़ेंगे तब जब मिलेगी।
जुड़ेंगे जब तब मिलेगी। तो अगर ये मिल गई, इसको भी जोड़ देंगे, ये कौन सी बन गई? क्लबिंग। पर इसमें से हर जगह प्रॉफिट थोड़ी ना होगा, कई बार मिलेंगे पर लॉस होगा। ये लॉस को हम क्या कर देंगे? माइनस कर देंगे। माइनस करने के कंसेप्ट को क्या कहते हैं? अब जो बच गया ये क्या है? Gross total income. Gross total income में से कुछ डिडक्शंस मिलते हैं। डिडक्शन वर्ड हमने अभी डिस्कस नहीं किया, पर कुछ मिलते हैं, ठीक है। ये डिडक्शन भी माइनस किया, ये क्या बन गया? टोटल इनकम। हमें जो टैक्स देना है ना वो टोटल इनकम पे देना है। तो सर इस पूरे सब्जेक्ट में हमारा काम क्या है? क्यों आखिर ग्रुप वन और ग्रुप टू पूरा टैक्स चलता रहेगा? आप देखिए साहब, आपके पूरे CA INTER में टैक्स ही ऐसा सब्जेक्ट है जो 16 अगस्त से लेके फरवरी के फर्स्ट वीक तक चलता रहेगा, एंड दैट इज टैक्स। क्योंकि आपको सबसे पहले चैप्टर निकालना है टोटल इनकम। टोटल इनकम के लिए आपको 5 चैप्टर पढ़ने हैं, salary, HP, PGBP, capital gain, other sources, clubbing, set off, deduction, tax calculation. और एक मिनट, ये तो इंडिया से आने वाली इनकम पे, फॉरेन से आने वाली भी तो जोड़ना है। वो हो गया रेसिडेंशियल स्टेटस। वो क्या हो गया? Residential status. तो अब चैप्टर गिनो, basic tax calculation, residential status, salary, HP, PGBP, capital gain, IFOS, clubbing, set off, deduction. 10 chapter तो यहां आ गए, बराबर है। जब मुझे इनकम मिली होगी, किसी ने मेरा काटा होगा टीडीएस। अरे जब इनकम मिलती तो वो कटता ना, क्या बोलते उसको? अब जिसने मेरा काटा वो भी देखना पड़ेगा टीडीएस। फिर ये जितना मैंने कमाया वो सरकार को बताना पड़ेगा कि मैंने कितना क्या कमाया। चैप्टर रिटर्न ऑफ इनकम, एक और चैप्टर टीडीएस, एक और चैप्टर, फिर चैप्टर रिटर्न ऑफ इनकम सरकार को बताना। अब कुछ लोग ऐसे होंगे सरकार जिनको बोलेंगे तुम ज्यादा कमा रहे हो, एक काम करो तुम थोड़ा थोड़ा पे करना चालू कर दो, एडवांस टैक्स। कौन सा बेटा? Advance tax. Are you getting the point? ये आपका सिलेबस है। तो एग्जैक्टली पूरे सब्जेक्ट में हमें करना क्या है? पहले इनकम निकालो। इनकम मतलब कौन सी, ग्रॉस टोटल या टोटल? पहले इनकम निकालो, इस इनकम पे टैक्स निकालो। ये है आपका सब्जेक्ट में करना क्या है। Hence the name of subject is income tax. कळलं? असं कसं कळलं तुम्हाला? नाही नाही नाही, अह, अह, लो, ये आपका आईसीएआई, ये आपका आईसीएआई का वेबसाइट, ठीक है। सीएमए स्टूडेंट को भी सेम ही करना है, कुछ अलग नहीं करना। इनफैक्ट आप सीएस एग्जीक्यूटिव भी कर रहे हो तो सेम ही करना है। ये देखो, हम्म, ये आपका सब्जेक्ट, पहला क्या है बेटा? बेसिक, दूसरा क्या है? रेसिडेंशियल स्टेटस। ये आपके मॉड्यूल वन में डाला है, दो ही चैप्टर, हाँ दो ही चैप्टर। मॉड्यूल वन जो आपका रहेगा ना, इसमें पहले दो चैप्टर डाला, और चैप्टर नंबर तीसरे में देखो इनने क्या गेम किया, heads of income, salary, HP, PGBP, capital gain, other sources. एक मॉड्यूल में, एक मॉड्यूल में इनने कितने चैप्टर जोड़ दिए? Chapter number one, chapter number two. ये कहने को एक चैप्टर जोड़ा है, पर इसके अंदर कितने चैप्टर है? पांच। अब समझ में आया चैप्टर नंबर वन में मैंने क्यों बोला था मॉड्यूल में नौ चैप्टर है, लेकिन मैं क्लास में सत्रह पढ़ाऊंगा, क्योंकि ये पूरा चैप्टर है। यकीन नहीं आता तो सिर्फ पीजीबीपी ओपन करके देखो, सिर्फ पीजीबीपी 172 पेजेस, सिर्फ एक चैप्टर 172 पेजेस का है। ये ए, पहले मॉड्यूल का एक चैप्टर है, तुम्हारा बीसीआर का मॉड्यूल। सर क्या आप हमें डरा रहे हो? हाँ, ये एक हेड है, ये तो सिर्फ पीजीबीपी है। रुको जरा, salary 134 pages, income from house property 50 pages, capital gain 124 pages, income from other sources 51 pages. बाकी सब छोड़, तेरा बेसिक चैप्टर ही 104 पेज का है। तो तुमको नहीं लगता तुम्हारा मॉड्यूल वन ही अकेले 500 पेजेस का हो गया? ये है तुम्हारा इंटर। और ये मैं आपको याद दिला दूं, ये सब सिर्फ 50 मार्क के लिए। ओ हेलो, ये तो डीटी है ना ब्रो, आईडीटी यशवंत भाऊ, उनके 19 चैप्टर अलग, उनके 19 अलग, वो अलग टेरिटरी है टोटल, बियॉन्ड 12 नॉटिकल माइल, अपना टेरिटरी 200 नॉटिकल माइल। हाँ हाँ एक मिनट, खत्म नहीं हुआ है। ये पांच हेड खत्म होंगे तो आपका मॉड्यूल वन खत्म होगा, फिर इंस्टीट्यूट आपको मॉड्यूल टू देगा। Income of other person included in assessee's total income, इस चैप्टर को क्या बोलते बोलो बेटा? क्लबिंग। उसके नीचे क्या वर्ड दिख रहा है? सेट ऑफ। फिर क्या वर्ड दिख रहा है? डिडक्शन। अब समझ में आया? पांच हेड मिलाओ, क्लबिंग करो, सेट ऑफ करो, तो क्या बनेगा? Gross total income. Gross total income, gross total income में से क्या माइनस करोगे? डिडक्शन। चलो वैसे मैं तुम्हें डराना नहीं चाहता, बट डिडक्शन 110 पेजेस, ठीक है, नाइस ना, नाइस। फिर आता है सरकार बोलेगी एडवांस टैक्स और तेरा कटा है TDS, advance tax TDS 136 pages, just a small thing या। Then return of income 55 page, है ना। ये तुम्हारा चैप्टर नंबर 8 एज पर मॉड्यूल। और फिर इतना सब होने के बाद तुम अपनी टैक्स लाइबिलिटी निकालोगे, क्योंकि यहां तक तो तुम्हारी इनकम निकली है। अब इनकम पे क्या निकालना पड़ेगा? टैक्स। तो income tax calculation 76 pages. So small no, the subject is such a small subject. Some girls, मेरे को घर जाना है, आई सोबत इकडे राहायचं नाही मला। क्या सोच के आए थे? सारडा खुश होगा, शाबाशी देगा। ओ कहाँ जाना है? सीए फाइनल, ओ फर्स्ट अटेम्प्ट, ओ 50 मार्क्स, ओ अरे गलत है, ऐसा कौन करता है सर तीसरे दिन? डेमो तुम्हारा है, मेरा थोड़ी। मैं तो सब्जेक्ट ही पढ़ा रहा ना ब्रो। तुमको अब तक समझ नहीं आया, मैं 3 दिन से तुमको 4 शब्द पढ़ा रहा, तब तो समझ जाओ लेंथ क्या है। आज भी तुम्हारी आंखें नहीं खोलता तो तुमको समझ नहीं आता बेटा, रोज घर पे जाके पढ़ना है। 3 दिन से यही बोल रहा हूं, रोज घर पे जाके पढ़ना है। इतना कंटेंट है, इतना कंटेंट है, तुम परेशान हो जाओगे। और ये सिर्फ 50 मार्क के लिए। आईडीटी खोलू क्या? <laughs> आईडीटी यशवंत सर, यशवंत सर खोल देंगे, वो आदमी बहुत तोड़ताड़ इंसान है, माहौल इंसान है, वो अलग तोड़ देगा। ये मैं मेरे सब्जेक्ट बता रहा हूं, इतना है। सो अब आज तुमसे कोई जाके पूछेगा, मम्मी ने तुमसे पूछा बेटा INCOME TAX में क्या होता है, पहले इनकम निकालते, फिर उस इनकम पे क्या निकालते? टैक्स। अब इनकम मतलब कितने हेड इनकम के? 5। Everybody, salary, HP, PGBP, cap gains, other sources, सब जोड़ा, क्लबिंग ऐड किया, सेट ऑफ माइनस किया, क्या मिलेगा बोल मेरा बच्चा? Gross total income. Gross total income से क्या माइनस करेंगे? डिडक्शन, तब जाके क्या मिलेगा? Total income. पहला रिस्पॉन्सिबिलिटी डीटी के बच्चों का, टोटल इनकम निकाल। इस टोटल इनकम पे क्या निकालेंगे? टैक्स। यस और नो? और ये तो सिर्फ इंडियन इनकम के लिए, फॉरेन इनकम के लिए क्या? फॉरेन इनकम के लिए there is a chapter called as residential status, कि अगर तुम नॉन रेसिडेंट हो और इंडिया में इनकम कमा रहे हो तो उसका क्या होगा। It's just a matter of 44 pages. ये छोटा है ना, आएंगे अभी, अब भी जाने वाला है ये सब। नेक्स्ट चैप्टर ये वहां डिस्कस करेंगे अपन। हम्म?
चलो अब आपको नहीं लगता दो वर्ड और थे जो बीच बीच में आ रहे हैं, डिडक्शन एंड एग्जम्पशन, तो वो भी पढ़ लेते, अब इतनी दूर आई है तो। आओ बेटे, आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि सर इतना सब एक जन्म में पढ़ना है। एक जन्म में नहीं बेटा, एक पेपर में, उसमें भी पार्ट ए पार्ट बी अलग, दोनों अलग अलग सॉल्व करने हैं। पर मैं तुम्हारे को एक बात बोलूं, ये सब तुम्हारे को, ये सब तुम्हारे को बहुत अच्छे से जमेगा। और लेक्चर के एंड में यहीं बैठे होंगे हम, यहीं बैठे होंगे लेक्चर के एंड में पूरे के पूरे सत्रह चैप्टर मुंह पे बोलोगे डन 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 सेक्शन के साथ। ये मेरा गारंटी है। और ये गारंटी इसलिए है क्योंकि तुमको जिस स्टूडेंट ने पकड़ करके बोला तेरे को इधर ही जाने का है इस सब्जेक्ट के लिए, उसने कुछ तो देखा होगा कि तुमको भेजा, तो तुम भी ये करोगे, डोंट वरी। तुमको आज ये बहुत बड़ा लग रहा है, यस, पर पहाड़ कितना भी बड़ा क्यों ना हो एक स्टेप से ही क्रॉस होगा। तो पहला स्टेप बढ़ाते हैं, डरो मत, बहुत ईजी है, डोंट वरी। लेंदी बहुत है, इस बारे में कोई डाउट नहीं है, पर ईजी है। चला जा। एक वर्ड है डिडक्शन और दूसरा वर्ड है, बोल बेटा, एग्जम्पशन। ये दो अलग अलग वर्ड है, ये दो अलग अलग वर्ड है, deduction and exemption. Exemption means total exemption, that is such income is not subject to tax. Exemption means 100% exempt, such income is not subject to tax. For example, your PGBP is 10 lakh and let's say there is an exempt income 2 lakh, तो आपकी टोटल इनकम कितनी मानी जाएगी? 10 लाख। माइनस नहीं करना है, exempt income is a different income. Let's say agriculture, तो बिजनेस से आने वाली इनकम 10 लाख है और तुम्हारी खेती से आने वाली इनकम 2 लाख है, मतलब तुम्हारी टोटल रिसीट 12 लाख रुपए हुई। हेलो, रिसीट, रिसीट 12 लाख रुपए हुई, लेकिन जब तुम INCOME TAX कैलकुलेट करते रहोगे तुम अपनी इनकम कितनी मानोगे? सिर्फ 10, क्योंकि जो इनकम एग्जम्प्ट है आप उसे टोटल इनकम में काउंट नहीं करते। So if income is exempt, If income is exempt, it is not counted in total income. If income is exempt, it is not counted in total income. तो अगर हम कोई इनकम कह दें कि ये एग्जाम्प्ट है तो इनकम तो है पर उसको टैक्स नहीं लगने वाला। Are you getting the point? जैसे हम कुछ देर पहले डिस्कस कर रहे थे गिफ्ट, ये अभी तेरा एक सवाल था याद है, मम्मी पापा से जो मिल रहा है, मैंने कहा बेटा इनकम तो है पर एग्जाम्प्ट है, मतलब वो इनकम मानी जाएगी, गिफ्ट इज एन इनकम, पर उस इनकम को सरकार ने क्या दे रखा है, एग्जम्पशन। सरकार चाहती नहीं उन इनकम पे टैक्स लेना, सरकार चाहती नहीं उन इनकम पे टैक्स लेना। सर तो ऐसी कौन कौन सी इनकम है? Income which are exempt are specified in section 10. Income which are exempt are specified in section 10. तो ऐसी कुछ अराउंड 49 इनकम है, ये भी एक चैप्टर है आपको। ऐसी कुछ अराउंड 49 इनकम है जिस इनकम पे टैक्स नहीं लगता। इनकम है पर इस पर टैक्स नहीं लगता। ये आपको एक और चैप्टर है एग्जम्पशन, ये आपको एक और चैप्टर है, बोलो क्या, एग्जम्पशन, ये आपको एक और चैप्टर है। अब प्लीज हाईलाइटर लो, इसे हाईलाइट कर दो, इसे हाईलाइट कर दो, है ना, आईलाइनर लगाओ इनको, इन पे जब मस्त आईलाइनर लगाओ। So 1 2 3 go, what is exempt? 1 2 3 go, बोल बेटा, what is exempt? Exempt means total exemption, such income is not chargeable to tax. Example लिया, मान लो पीजीबीपी 10 लाख है, एग्रीकल्चर इनकम 2 लाख है, तो जब आप इनकम टैक्स में इनकम कंप्यूट करते रहेंगे ये 10 लाख ही मानी जाएगी। So income is exempt, it is not counted in total income. और ऐसी सारी इनकम एक सेक्शन में लिखी है 10, सेक्शन 10 है, देर आर 49 सबसेक्शन। समझ में आ रही है बात? अब समझा 298 सेक्शन का 758 कैसे होता, अब समझ गया तुमको? अब मैंने कहा डिडक्शन मतलब क्या होता है? Deduction means partial exemption, that is if certain conditions are satisfied, if certain conditions are satisfied, then deduction is allowed. Deduction means partial exemption. If certain conditions are satisfied, then deduction is allowed.
Deduction is available from different heads and gross total income also. तो डिडक्शन दो जगह मिलेंगे, हेड्स में भी मिलेंगे और ग्रॉस टोटल इनकम कंप्यूट करते वक्त भी मिलेंगे। एग्जाम्पल समझाता हूं। आपके डैड लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हैं, देखा आप लोगों ने? 80C में डिडक्शन ले लेते हैं। मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हैं, 80C में डिडक्शन लेते हैं, जिसको कहा जाता है deduction from gross total income. Business के लिए जो खर्चा कर रहे हैं उसका डिडक्शन हेड्स में से ले लेते हैं। उसका डिडक्शन, डिडक्शन कहां से लेते हैं बोलो? हेड्स में से लेते हैं। Are you getting the point? Yes. So deduction मतलब क्या होता है? पार्शियल एग्जम्पशन। आपको क्या किया जाता है, बोला जाता है कुछ कंडीशन सेटिस्फाई करो और डिडक्शन ले लो। अब कंडीशन मतलब क्या? एलआईसी में इन्वेस्ट करो, यू नो, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करो, शेयर्स में इन्वेस्ट करो, मेडिक्लेम में इन्वेस्ट करो, और आप अपनी INCOME TAX से अपनी इनकम क्या करवाओ, रिड्यूस। यस। फिर अलग-अलग जगह डोनेशन दो, तो डोनेशन देकर के आपको क्या ले लो, डिडक्शन ले लो। तो ये सारी चीजें कहा जाता है डिडक्शन। आपकी इनकम को कम करवाने का एक सिंपल सा तरीका है। पूछो सरकार को क्या फायदा होता है डिडक्शन देके, पूछो ना, क्योंकि सरकार तो, आप तो सोचोगे भैया सरकार तो टैक्स कलेक्ट करने बैठी है, सरकार को क्या फायदा आपकी इनकम कम करवा के? आप समझे नहीं। आपको फाउंडेशन में इकोनॉमिक्स पढ़ाया गया था, अब उसका रियल मीनिंग समझाता हूं। अंडरस्टैंड। ये श्रेयांश जो है, बराबर ना, ये श्रेयांश जो है इसने 5 लाख रुपए का लेट से इनकम कमाया, इसमें से 1.5 लाख रुपए वो काहे में इन्वेस्ट कर देता है, एलआईसी। पॉइंट नंबर 1, इसका लाइफ सेव हो गया। LIC transfer of wealth from one person to another. अब एलआईसी इसको अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करेगा, उससे प्रॉफिट कमाएगा, इससे 4 लोगों को सैलरी देगा। Wealth from one person to another. That's how economy works. That's how economy works. क्योंकि एक व्यक्ति से दूसरे, अब जैसे आपके डैड ने कमाया, ये मेरे को दिया, यस, मैं मेरे एम्प्लॉइज को दूंगा और अलग-अलग जगह खर्चा करूंगा। अलग-अलग जगह जब खर्चा करूंगा, लेट से आपके डैड रिबॉक में काम करते हैं, आपने मेरे यहाँ क्लास लगाई, मैंने इनकम अर्न किया, रिबॉक का जूता खरीदा। इकोनॉमी वर्क्स। तो सरकार को इससे टैक्स कलेक्शन नहीं हो रहा, पर एक देश की इकोनॉमी को चलाने के लिए आपसे इन्वेस्टमेंट करा के क्या करवाया जाता है, डिडक्शन दिया जाता है, ताकि पूरा मशीनरी घूमे, पैसा पूरा रोटेट हो। समझ में आ रही है बात? अच्छा, सो भैया दो चीजें थी, डिडक्शन और एग्जम्पशन। अब इधर आओ वापस से, ग्रॉस टोटल इनकम, पांच हेड की इनकम मिलाओ, क्लबिंग करो, सेट ऑफ करो, क्या बनेगा बेटा? Gross total income. जब ग्रॉस टोटल इनकम में से क्या माइनस करना पड़ता है? डिडक्शन, क्योंकि आपसे इन्वेस्टमेंट करवा के इकोनॉमी में पैसा लगवाया, ठीक है। सरकार ने बोला मेरे को मत दे पर इकोनॉमी में पैसा घुमवा दे, मैं तेरे से नहीं लूंगा, जिसके लिए ये इनकम है उससे ले लूंगा, पर पैसा घूमने दे, हर एक का घर चलने दे। यस, अब क्या बनेगा? Total income, and we pay tax on, बोलो बेटा टोटल इनकम। इधर आओ, रिसीट, हर रिसीट इनकम नहीं होती। Generally revenue receipts are chargeable to tax unless, generally सारी इनकम टैक्सेबल रहेगी जब तक के सरकार इस पे क्या ना दे दे, डिडक्शन या एग्जम्पशन। आप समझाइए लाइन क्या लिखी है, मतलब जनरली आप जितनी भी रेवेन्यू रिसीट कलेक्ट करते हैं सब टैक्सेबल है, पर अगर सरकार ने एग्जम्प्ट कर दिया तो वो टोटल इनकम में ही काउंट नहीं होगी, और डिडक्शन दे दिया तो सिर्फ कुछ पोर्शन ऑफ इनकम क्या हो जाएगा, minus. Are you getting the point? ये हुआ आपका इनकम वर्ड का मीनिंग पूरा का पूरा। अब फाइनली खत्म इनकम वर्ड का meaning. Are you getting the point? अब हमने टोटल चार वर्ड कंप्लीट किए। बोलो बेटा कौन कौन से? Income, stop, income, income means legal और इलीगल, बोथ। यस, क्या इनकम वर्ड डिफाइंड है? Yes, every income is a receipt, but her receipt, तो रिसीट कितने प्रकार की होती है? Capital receipt, revenue receipt. Capital receipt are not chargeable to tax, revenue receipt are always chargeable to tax unless deduction और एग्जम्पशन इज गिवन. याद आ रहा है क्या मालिक आपको? अच्छा, फिर हम आगे बढ़े। इनकम दो तरीके से होती है, नहीं पहले सोर्सेज ऑफ इनकम कितने हैं? अनलिमिटेड। INCOME TAX में इनकम को पांच हेड में क्लासिफाई की जाती है। वो उस साइड वाले मेरे दोस्त नहीं बोल रहे, वापस बोलो, पांच हेड ऑफ इनकम। ये पांच हेड की इनकम हुई। अब हमने समझा gross total income, total income भी कुछ होता है। ग्रॉस टोटल इनकम, मैंने कुछ इनकम किसी और पर्सन को डाइवर्ट करी ताकि मेरे को टैक्स ना देना पड़े, ऐसी इनकम मिल गई तो एओ क्या कर देगा? क्लबिंग। मेरे कुछ लॉसेस भी होंगे, अगर तुम्हें मेरे सुख में शामिल होना है दुख में शामिल होना पड़ेगा।
Set off. अब ये जो बचा इसे क्या कहते हैं? Gross total income. फिर सरकार ने तुमको कहा कि तुम दूसरे को पैसा दो, इन्वेस्टमेंट करो, तो मैं तुम्हारी इनकम और कम कर देता हूं। अगर इनकम कम होगी तो टैक्स प्रोग्रेसिव बेसिस। तो लोग अब क्या करते हैं, पैसा एलआईसी में लगाते हैं, इंश्योरेंस में लगाते हैं, स्टॉक में लगाते हैं, म्यूचुअल फंड में लगाते, डोनेशन देते, ये माइनस हो गया। ये जो माइनस हो रहा है इसको क्या बोलते हैं? डिडक्शन। अब जो बची ये कौन सी इनकम है? Total income. We pay tax on total income. तो इस पूरे सब्जेक्ट में, इस पूरे सब्जेक्ट में हम डीटी में करने क्या वाले हैं इतने दिन? पहले इनकम निकालेंगे और उस इनकम पे टैक्स निकालेंगे। ये सब्जेक्ट का स्कोप है। तब जाकर के हम चार वर्ड पढ़ पाते हैं, INCOME TAX ACT 1961। आता कसं वाटतंय? भारी। सेक्शन 4 में जाओ, उसका पहला वर्ड पढ़ा आपने, इनकम। पहला वर्ड, हाँ, सेक्शन 4 में जाओ ना, वहां पे बहुत सारे वर्ड है, उसमें का पहला वर्ड डिस्कस कर रहे थे हम। अब बच्चों, बच्चों जरा एक बार सेक्शन 4 पढ़ के दिखाना वाला क्या था? ए हाँ, इन आराम से जाओ, हौले हौले, बहुत टाइम है। पहला INCOME TAX, ये दोनों एक वर्ड है, अलग अलग वर्ड है। Income tax is payable for any assessment year at the rate specified by Annual Finance Act in respect of to, hey, stop, stop, stop. In respect of, wait a moment. क्या जाने अनजाने में तुमने ये वर्ड भी पढ़ डाला क्या? नहीं, मेरे को याद नहीं आ रहा टोटल इनकम। टोटल इनकम मतलब क्या, मेरे को याद दे रहा हूं। Gross total income. Oh my God, I am not able to recall what is called total income. Gross total income is equals to salary. ये हुई ग्रॉस टोटल इनकम। इसमें से क्या माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा? And we pay tax on.
तो पहले इनकम निकालो फिर टैक्स निकालना है। आया ध्यान में कि दुकान में? आया ध्यान में कि दुकान में? पक्की बात? वापस पढ़ो सेक्शन 4, income tax is payable for any assessment year at the rate specified by Annual Finance Act in respect of total income of any person in previous year. My God. तो इनकम टैक्स वर्ड पढ़ लिया, अब क्या-क्या वर्ड पढ़ना है जरा सोचते हैं। Assessment year, previous year, person and rate, ये भी पढ़ना पड़ेगा तो जाके बेसिक कंप्लीट होगा, तो जाके क्या कंप्लीट होगा? बेसिक। तो चलो अब ये पर्सन में चलते हैं अपन, आ जाओ पर्सन में चलते हैं। काय में चलते हैं? पर्सन। यस और नो? पर्सन में चले सर? मैं एक बात बताऊं, आज नहीं सर, मतलब आज, आज नहीं सर, आज नहीं, ऐसा होगा नहीं। सुनो, हाँ आपका सवाल था बेटा, हाँ इंश्योरेंस, मान लीजिए इंश्योरेंस पॉलिसी मैच्योर हो गई, उस पर पैसा आया, आप यही बोल रहे हैं ना? हाँ आएगा। चैप्टर है एग्जाम्पशन नाम का चैप्टर, चैप्टर नंबर 10, उसमें एक सेक्शन है सेक्शन 10(10D, उसका रूल नंबर 4 यही बात बोल रहा है, आएगा। उसके पहले आपको ये समझना है जब इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हो उसका क्या होता। तो right now your question should have been कि जो हम इंश्योरेंस पे कर रहे हैं उसका क्या होता। तो आपका ये सवाल मैंने रख दिया, आएगा। जी बच्चे वहां पे किसका? हाँ आएगा, वो भी है, वो भी है, ये भी सवाल लेके रख लिया, क्लबिंग में आएगा। अच्छा अब सुनो, सुनो ना, हेलो हेलो ट्रिंग ट्रिंग हेलो, सुनो सुनो बेटा, तो ये है आपके सब्जेक्ट का इंडेक्स। सुनो, रुको जरा, सबर करो। ये है आपके सब्जेक्ट का इंडेक्स, रुको ना। अच्छा सुनो, जितने बच्चे यहाँ पे हैं प्लीज आज जाने से पहले हर पिलर पे एक स्कैनर लगाया है Telegram का, ठीक है, गेट के पीछे और गेट के आगे हर जगह Telegram का एक स्कैनर लगाया है। मैंडेटरीली आज ज्वाइन करो। रीजन, मुझे ये पीडीएफ सेंड करना है जितने लोग ऑनलाइन ऑफलाइन बैठे उसके लिए। पहले चैप्टर का, हर चैप्टर का पीडीएफ नहीं मिलेगा, पहले चैप्टर का मेरे को आपको सेंड करना है, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली आज बुक्स आ जाएगी और कल शायद आपका लॉ और टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन शुरू हो जाए। तो क्लासेस से रिलेटेड जितने कम्युनिकेशन है वो उस Telegram पे आएंगे। पॉइंट नंबर एक। पॉइंट नंबर दो, पॉइंट नंबर दो, ये वन साइड चैनल है, टू साइड नहीं। क्योंकि अगर हमने ये चैनल ओपन किया ना, इसके कुछ प्रॉब्लम्स है। प्रॉब्लम पहला, कोई भी लड़का किसी भी लड़की को या लड़की लड़के को अकॉर्डिंगली मैसेज करते हो, वो हमारे को चाहिए नहीं, ठीक है। रिक्वेस्टिंग एवरी स्टूडेंट, कोई गलती से भी ट्राई मत करना खुद का एक ओपन चैनल बनाने का, है ना, ये बिल्कुल मत करना, बराबर। तो ये रहने देना जहां जो कम्युनिकेशन है, क्योंकि हर टीचर ने आपको पर्सनल नंबर दिया है डाउट पूछने के लिए। If you have a doubt please directly ask to teacher, we have this mechanism, ठीक है। इधर उधर पूछ करके लोगों का टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करना, कंफ्यूजन बिल्कुल क्रिएट मत करना। So every person join that particular group. जितने बच्चे ऑनलाइन हैं आपके डिस्क्रिप्शन लिंक के अंदर में इसका ग्रुप का लिंक मिल रहा है, ठीक है, तो उसका डिटेल वहां आपको आ जाएगा। दूसरा, कई बच्चे साढ़े सात बजे के बाद रुक नहीं पा रहे पर उनका एडमिशन बाकी है, तो हम एडमिशन फॉर्म की भी लिंक उसके अंदर में दे देंगे, ताकि आप क्या कर सको, वहीं से ऑनलाइन एडमिशन करके अपना काम खत्म कर लो। रुकने का काम नहीं है ऑफिस में, क्योंकि शाम में बहुत ज़्यादा भीड़ हो जा रही है, तो रुकने का काम नहीं है, ठीक है। अब इधर आओ, मैं तुम्हें क्या दिखा रहा था? हाँ, मैं तो तुम्हें कुछ दिखा रहा था ना, इंडेक्स दिखा रहा था। तो ये है तुम्हारा इंडेक्स। बोल बेटा, चैप्टर नंबर वन क्या है? बेसिक, फिर रेसिडेंशियल स्टेटस, फिर एग्रीकल्चर इनकम, क्योंकि ये एग्जाम्प्ट है, तो मैं जो आपसे कह रहा हूँ ना एग्जाम्प्ट इनकम की पूरी लिस्ट पढ़नी है। फिर HP, salary, IFOS, capital gain, PGBP, clubbing, set off, deduction, exemption, TDS, alternative minimum tax, advance tax, return of income, computation of total income. ये डीटी है पचास मार्क के लिए और सीएमए में हंड्रेड मार्क के लिए। ये तो पूरे chapter as it is cut copy paste है, प्लस इसके अलावा आपको और पांच चैप्टर है सीएमए में जिसको हम सेपरेट रिकॉर्डिंग में आपको देंगे। यस और नो? कल लग गया पूरा? यस। अच्छा जी, मैं क्या बोल रहा हूँ, चलो पर्सन की डेफिनेशन लिख तो लेते हैं। मैं क्या बोलता हूँ, लिख तो लेते हैं, मेरी बात तो सुनो। देखो तुम्हें, देखो तुम्हारी इच्छा हो रही है अभी पढ़ने की। अच्छा सुनो, आ, मेरे पास दो दिन से बहुत सारे आ, लोग आ रहे हैं, फ्रेंड आ रहे हैं, कहीं और कुछ ज्वाइन किया है, अपने पास ज्वाइन करना है, एटसेट्रा एटसेट्रा लेकर के। तो अगर आपका ऐसा कोई दोस्त है जो आना चाह रहा है, प्लीज मेक श्योर कि उसको कल बुला लो, क्योंकि कल से हम लोग पर्सन का डेफिनेशन भी चालू करेंगे और कल से टैक्स कैलकुलेशन वाला पार्ट शुरू हो रहा है। कोई भी मिस्टर या मिस मिस करने की गलती मत करना। कल से मैंडेटरीली आपके हाथ में मल्टी कलर पेन होने चाहिए, जिसमें से ब्लैक को यूज करो, एग्जाम में वही यूज करना है, राइट। ब्लैक एक मल्टी कलर पेन होना चाहिए जिसमें से रेड ग्रीन ब्लू कुछ भी रख लो आप। एक हाईलाइटर चाहिए, कैलकुलेटर मैंडेटरीली चाहिए, कल से, कल से टैक्स कैल-, कैलकुलेशन वाला पार्ट इनिशियल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सेक्शन 4 के अंदर में हमारा जो पार्ट बचा है वो बहुत कम है। एंड सिंस आज आप लॉजिकली थक गए, कंटेंट बहुत ज्यादा था, will stop here and continue tomorrow. Yes, bye बोलो बच्चों। Any student, any kind of doubt, please come. जाते जाते प्लीज स्कैन करके जाना, हर जगह लगाया है। Any student, any kind of doubt, please come. दो मिनट रुक, दो मिनट रुक भाई। सर 80 सी में डेगा इंश्योरेंस प्रीमियम का। Yes Shahid, yes sir. Live वालों को कब मिलेगी बुक्स? ये जो बुक्स है हमने ऑलरेडी सेंड करना चालू कर दिया है, मे बी 5 से 6 दिन के अंदर में आपको मिल जाएगी। सर डिस्प्यूटेड इनकम में फुल अमाउंट पे टैक्स लगेगा दोनों को या हाफ? एओ डिसाइड करेगा किसको कितना लगाना है, एओ डिसाइड करेगा किसको कितना लगाना है। और सवाल पूछो। Yes sir, from when we will get from where we will get soft copy of the books? Ajit आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगा, पूरे बुक का सॉफ्ट कॉपी नहीं मिलेगा, सिर्फ एक या दो चैप्टर का मिलेगा। यस सर, डोनेशन देने में क्या फायदा हमें? आपको INCOME TAX में से डिडक्शन मिलेगा 80G में, तो आपकी टोटल इनकम रिड्यूस होती, प्लस एक सोशल कॉज भी पूरा होता। सर डेमो के बाद लेक्चर किस पे देखेंगे? एकत्वम अकेडमी के ऐप पे देखेंगे। प्लीज आप टेक्निकल टीम, जितने लोगों ने ऑनलाइन लेक्चर बाय किया है, प्लीज अपना टेक्निकल सेटअप अभी से करवा के रखो। टेक्निकल टीम का नंबर मैं आपको दे दूं, टेक्निकल टीम 10 बजे से लेके 7 बजे तक के ही ओपन रहती है। 8956784254 या 55 पे कॉल करें, ठीक है सर। मजा आ गया, थैंक यू बेटा। Sir house property is not for commercial purpose then, premature question, HP नाम का एक पूरा चैप्टर है, वहां डिस्कस करेंगे। सर डेमो कब खत्म होने वाले हैं? 7 से 8 लेक्चर यूट्यूब पे रहेंगे, 7 से 8 लेक्चर के बाद हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे, तो प्लीज अभी से अपना करके रखिए। Sir but why house rent through not brought as business expenses be liable for tax? Again premature question है बेटा। तुम एक ही दिन में पांचों हेड के कंसेप्ट समझने का सो ट्राई कर रहे हो, नहीं पॉसिबल है रे। तुमको अभी समझा है चैप्टर कितना छोटा है। सर बोर्ड कोर्स बाय करते हुए मिस्टेक हो गया, ड्राइव की जगह लाइव हो गया, अब क्या? बेटा तूने अगर ड्राइव भी लिया है तो लाइव तेरे को फ्री है, टेंशन मत ले, मेरे तरफ से मुफ्त मुफ्त मुफ्त।
ये देखो, तुम सिर्फ सवाल देखो कितने हैं। सर रक्षाबंधन के दिन हॉलिडे रहेगा क्या? क्या मेरे को राखी बांधने का ना, मैं किधर जाएगा? कुछ नहीं। लड़कों ने भी मेरे को राखी बांधने का भाई बोल के, लड़कियों ने भी बांधने का, छुट्टी नहीं मांगने का। सर गिफ्ट अगर फ्रेंड से मिला है तो क्या होगा? बेटा आईएफओएस में डिस्कस होगा, सेक्शन 56 टू 10 पूरा डेढ़ घंटे का चैप्टर है। सर यूट्यूब पे कितने दिन डेमो रहेंगे? 8। सर जीडी वालों की सीरियल की कब रिसीव होगी? अमित प्लीज मेल चेक कीजिए, the moment you buy you get serial key. Yes sir, can I take the classes for your channel? मैं नहीं समझा आप क्या बोल रहे हैं। चैनल के क्लासेस कैसे लेंगे आप? अच्छा यूट्यूब पे पूरा कर सकते हैं ऐसा पूछ रहे हैं क्या वो? नहीं ना भाई, हमारे भी घर बार भी बच्चे हैं ना भाई, ऐसा मत करना। यस सर, टेंथ का बच्चा हूं। बेटा जी ले जिंदगी, अभी ना तेरे पास 2 साल है, प्लीज जी ले। सर 50,000 से ऊपर का गिफ्ट टैक्सेबल हो गया क्या फ्रेंड से मिला तो? Varun, section 56(2, income from other sources, you need to slog 1.5 घंटा तो तेरे को ये सवाल का जवाब मिलेगा। मैं इसका जवाब तेरे को डायरेक्टली नहीं दे सकता क्योंकि मान ले फ्रेंड से मिला पर शादी में मिला तो एग्जाम्प्ट है। So there are lot of things you need to understand. Sir इतना सब पढ़ाने के लिए थैंक यू, लव यू टू। हाँ बेटा।
INCOME TAX के लिए बेयर एक्ट रेफर करना चाहिए।
सर INCOME TAX के लिए बेयर एक्ट रेफर करना है क्या? नहीं।
सर क्लबिंग में जब आपकी इनकम कोई भी स्पाउस के अकाउंट में तो उनकी इनकम वो इनकम
अगर मेरे हाथ में क्लब किया तो उसको क्यों टैक्स करेंगे?
नहीं नहीं, वो मतलब उनके अकाउंट में दिया आपने स्पाउस का रेंट, तो उनकी वो इनकम,
वो इनकम हम बनाने की कोशिश कर रहे थे, द मोमेंट एओ ने पकड़ा वो मेरे हाथ में टैक्स हो जाएगी।
मतलब उन्होंने एओ ने पकड़ने से पहले उनकी इनकम
हाँ, एओ ने पकड़ने से पहले वो तो शो करेगी ना दिखाने के लिए कि ये मेरी इनकम है, तो फिर उसकी इनकम से माइनस हो जाएगा और मेरी इनकम में ऐड हो जाएगा, प्लस पेनल्टी और इंटरेस्ट भी मेरे से कलेक्ट किया जाएगा फॉर डिफॉल्टिंग इन टैक्स,
वो भी मतलब उनको पता है टैक्स के लिए दोनों को
दोनों को लगाई जाएगी। CA final chapter number 43। अरे रुक, रुक रे, उससे कर रहा ना मैं, वन टू वन सबर, मैं इधर है 2:30 बजे तक इधर रुकेगा भाई मैं। हाँ जी अब बोल, तेरा क्या था?
टीचर, टीचर को तो सैलरी भी मिलती है, तो वो प्रोफेशन में कैसे काउंट होगा?
टीचर को अगर सैलरी मिल रही है तो वो सैलरी में जाएगा। भाई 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 रुक, पहले सेव कर, 2 मिनट रुक, 2 मिनट रुक। सबसे पहले कभी भी इधर आने का इसको बंद करने का, ठीक है। अब इसके बाद तेरे को जो करने का है कर। हाँ, अगर टीचर है किसी के अंडर वर्क नहीं कर रहा, इनकम विल बी।